Hello students, I Dipendra welcome you all to Magnet Brains IIT JEE NEET. आज के लेक्चर में types of functions part nine discuss करेंगे। अभी तक हमने पीरियोडिक फंक्शंस, इवन ऑड, इनवर्स और इन सारी बातों को किया। आज हम इनवर्स फंक्शंस के बारे में बात करेंगे और इनवर्स फंक्शन पे क्लैरिटी लेंगे कि इनवर्स फंक्शन होता क्या है, कैसे निकाला जाता है, कब निकाल सकते हैं, कैसे एग्जीक्यूट करते हैं, उसका डोमेन और रेंज के बारे में भी बात करेंगे। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि इनवर्स फंक्शन को कैसे सोचा जाता है, मतलब क्यों वो एग्जिस्ट करता है, कैसे वो एग्जिस्ट करता है, इन सारी बातों पर आज डिटेल्ड डिस्कशन करेंगे। मतलब types of functions का ये वाला पार्ट जिसमें हम इनवर्स फंक्शन को डिस्कस करेंगे और इसके बाद इसकी डीपीपी से और ज़्यादा क्लैरिटी लेंगे। सो डोंट वरी, अब हम सीधे प्रैक्टिस पर आने वाले हैं इस लेक्चर के बाद types of functions की। तो शुरुआत करते हैं क्लास आज का lecture. But before we start this lecture, do you know कि Magnet Brains का IIT JEE NEET module आपके लिए क्या क्या चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर आता है। सबसे ज़रूरी और सबसे खास बात स्टूडेंट्स की, हम सबसे पहले फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए इंश्योर करते हैं कि हम हर चैप्टर के हर टॉपिक के proper conceptual video explanation videos बनाएं, ताकि उन वीडियोस में हर कंसेप्ट को डिटेल में थरली और कॉम्प्रहेंसिवली एक्सप्लेन किया जाए। ना सिर्फ एक्सप्लेनेशन प्रॉपर हो बल्कि उन कंसेप्ट्स के काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हों, काफ़ी सारे इलस्ट्रेशंस हों, ताकि उन क्वेश्चंस के थ्रू भी आपकी उन कंसेप्ट्स की अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो, उन कंसेप्ट्स को आप और मजबूत और कंसोलिडेट कर पाएँ उन एप्लीकेशन के साथ, यानी कंसेप्ट्स की कंसेप्चुअल एप्लीकेबिलिटी डेवलप हो पाए। इसके लिए हम हमेशा इंश्योर करते हैं कि उन कंसेप्ट्स को भी अच्छे से डिटेल्ड मैनर में आपको सिखाएं। नॉट जस्ट दैट, हम हमेशा इंश्योर करते हैं कि आपको उन कंसेप्ट्स को समझाने के बाद उस कंसेप्ट्स की प्रैक्टिस के लिए डीपीपीज प्रोवाइड करें। यानी Magnet Brains की वेबसाइट पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए डीपीपीज भी अपलोडेड है और उन डीपीपीज को आप डाउनलोड करके उससे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हैं। वो उन्हीं टॉपिक्स पर बेस्ड होंगे, यानी उस टॉपिक को और मजबूत और बेहतर बनाने के लिए आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिए। और कैन यू बिलीव दिस कि ना सिर्फ आपको डीपीपीज पीडीएफ फॉर्मेट में उपलब्ध करवाई जाएंगी, बल्कि उन डीपीपीज के भी वीडियो सॉल्यूशंस Magnet Brains आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करेगा। यानी क्वेश्चंस मतलब टॉपिक्स, टॉपिक्स के इलस्ट्रेशंस और एग्जाम्पल, फिर डीपीपीज और डीपीपीज के भी वीडियो सॉल्यूशन। और कहानी यहाँ खत्म नहीं हो रही है। जो मॉड्यूल है Magnet Brains का IIT JEE NEET, ये फ्री ऑफ कॉस्ट और भी काफ़ी कुछ ला रहा है। तो ध्यान से सुनते जाइए स्टूडेंट। सबसे खास और सबसे ज़रूरी बात ये कि हमारा एम्फेसिस है प्रैक्टिस पर। IIT JEE Mains और एडवांस एक ऐसी एग्जाम है जहाँ सही क्वालिटी कंटेंट प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। तो हम इंश्योर करेंगे कि क्वालिटी के साथ साथ हम काफ़ी अच्छा, काफ़ी सारा but relevant to the point, जो एप्ट मटेरियल, जो अप्रोप्रिएट चीज़ें हैं उन्हें हम प्रैक्टिस करें। तो हम कोशिश करेंगे कि हर चैप्टर पर हम काफ़ी सारी प्रैक्टिस करें, काफ़ी सारे क्वेश्चंस करें, ताकि कहीं से भी कोई कसर बाकी ना रहे किसी भी कंसेप्ट को समझने में। मतलब हर पर्टिकुलर टॉपिक के हर सेगमेंट की, हर सेक्शन की हम एक चैप्टर, एक एक क्वेश्चन के थ्रू अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करें, क्योंकि क्वेश्चंस वो एक ज़रिया है आपके कंसेप्ट्स को समझने का, जिनके थ्रू आप हर कंसेप्ट को और बेहतर तरीके से और बारीकी में हमेशा से याद रख सकते हैं, समझ सकते हैं। मेरा हमेशा से फोकस रहा है कि थ्योरीज को समझने, याद रखने का एक अच्छा तरीका है डेमोन्स्ट्रेशंस, एग्जाम्पल्स, इलस्ट्रेशंस, उदाहरण या प्रॉब्लम, है ना। विद that थोड़ा और आगे बढ़ेंगे, एक और चीज़ समझेंगे स्टूडेंट्स, एक ज़रूरी और ख़ास बात कि हम पास्ट ईयर्स के क्वेश्चन यानी जेईई मेंस और जेई एडवांस के प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस पी वाई क्यूज़ भी सॉल्व करेंगे। मतलब इन पी वाई क्यूज़ के थ्रू मैं आपको एक्चुअली रियलाइज़ करवाऊंगा कि देखो जो हम तैयारी कर रहे हैं वो सफिशिएंट है और उसी तैयारी से आप पास्ट ईयर्स के पूछे गए जेईई मेंस और एडवांस के क्वेश्चंस भी सॉल्व कर पाएंगे। मतलब हम इन क्वेश्चंस को भी साथ में सॉल्व करेंगे और एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करेंगे कि देखो जेईई मेंस और एडवांस कैसे क्वेश्चंस बनाता है, कैसे डिसाइड करता है, क्या साइकी होती है, क्या मेंटालिटी होती है उनकी क्वेश्चन सेट करने को लेकर, वो भी हम सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे इस पार्ट के अंदर पी वाई क्यूज डिस्कस करते वक्त। नॉट जस्ट दैट, हम ये भी इंश्योर करने वाले हैं स्टूडेंट्स कि आपके सारे डाउट्स तक एड्रेस हों, आपके डाउट्स तक अनरिजॉल्व ना रहें, आपके डाउट्स तक को एक्नॉलेज किया जाए। यानी जो वीडियो आप देख रहे हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक आपको दिखाई देगा, उस लिंक में लिखा होगा आस्क मी योर डाउट। जैसे ही आप आस्क मी योर डाउट पर क्लिक करेंगे आपको एक पेज ओपन होगा, उस पेज पर आप अपने डाउट का स्क्रीनशॉट हमें फॉरवर्ड कर सकते हैं और आपके डाउट्स एक कॉमन लेक्चर में सारे एक्यूमुलेटेड डाउट्स को, सारे डाउट्स जो कलेक्ट हुए होंगे उन्हें एक साथ एड्रेस कर दिया जाएगा, तो उसकी भी आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। बट प्लीज़ एक बात को समझिए स्टूडेंट्स, एक छोटी सी दरख्वास्त है, एक रिक्वेस्ट है कि आप डाउट्स रेलेवेंट रखिए। कुछ सिंपल से जनरल से डाउट्स हैं तो उन्हें कमेंट में लिख दीजिए, हम आपके कमेंट्स रेगुलरली जब भी वक्त मिलता है पढ़ते रहते हैं, उन्हें जब भी टाइम मिलेगा इस तरह से लेक्चर्स में रिजॉल्व डेफिनेटली करेंगे और ये कर रहे हैं हम already. But apart from that जो कुछ न्यूमेरिकल्स है, कुछ प्रॉब्लम्स है तो डेफिनेटली उन्हें फॉरवर्ड करिए इस लिंक के थ्रू और अपने डाउट्स भी रिजॉल्व रखिए। और ये सारी चीज़ें can you believe free of cost provide करता है magnet brains. Apart from that एक और ज़रूरी बात है स्टूडेंट्स, इसे भी समझिएगा कि आप हमेशा अपने डाउट्स ना टॉपिक्स पर ही पूछिए। मतलब अगर ये टॉपिक हमारा पढ़ लिया गया है या चल रहा है तो वहीं तक के डाउट्स पूछिए। उससे फ़ायदा ये होगा स्टूडेंट्स कि आप अभी अननेसेसरीली कंफ्यूज होने या कंफ्यूज लोगों को करने से बचा लेंगे। यानी अगर अभी हमने कोई टॉपिक नहीं पढ़ा है तो उसका डाउट डेफिनेटली रिजॉल्व किया जा सकता है, बट वो शायद सिर्फ आपको समझ आए, बाकी स्टूडेंट्स को शायद ना समझ आए, है ना। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि डाउट्स रेलेवेंट पूछिए, जो टॉपिक्स हम पढ़ रहे हैं या जहाँ तक पढ़ लिया है वहाँ तक के डाउट्स एड्रेस करेंगे तो किसी भी स्टूडेंट को कोई कंफ्यूजन नहीं होगी और सारी चीज़ें स्मूथली सारे बच्चों को समझ आती रहेंगी। Along with that yes there is of course something extra for you कि सर अगर मुझे अपनी चैप्टर की प्रोग्रेस को ट्रैक करना है, मुझे पता करना है कि मैं अपना स्टैंड कहाँ देखता हूँ, मतलब मैं अपनी प्रोग्रेस को समझना पा रहा हूँ, अपनी परफॉर्मेंस को इवैल्यूएट करना चाह रहा हूँ, तो आप वो भी एसेस कर सकते हैं, आप वो भी चेक कर सकते हैं। मतलब चैप्टर्स के टेस्ट भी आपके लिए कंडक्ट करवाए जाएंगे, यानी अपनी चैप्टर की प्रोग्रेस को आप देख सकते हो कि अभी तक जो पढ़ा, जो समझा, वो कितना अच्छा समझ आया, कितने अच्छे तरीके से क्लियर हुआ, उस पर कैसी आपकी अंडरस्टैंडिंग है, उसके किस पर्टिकुलर सेगमेंट में आप अटक रहे हो, आप एनालाइज कर सकते हो अपने टेस्ट की परफॉर्मेंस को और आप देख सकते हो कि सर इस पर्टिकुलर कैटेगरी के ये वाले क्वेश्चन मुझसे सॉल्व नहीं हो रहे हैं, तो आप डेफिनेटली उन क्वेश्चंस को भी वापस से चीज़ें समझ सकते हो इन थ्योरी वीडियोस के थ्रू, वापस से और क्लैरिटी ले सकते हो अगर कहीं कुछ मिसिंग है, क्योंकि ये सारे रिकॉर्डेड वीडियोस आपके लिए हमेशा मौजूद हैं, या तो Magnet Brains की वेबसाइट पर या फिर यूट्यूब पर, मतलब रादर दोनों जगह पर हमेशा ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए अवेलेबल उपलब्ध रहेंगे।
Not just that students, एक और बड़ी खास और ज़रूरी बात, guidance about paper pattern, stress management etcetera and official notifications related examination. तो आपके नॉन अकेडमिक भी जो सारी चीज़ें हैं, जो भी आपको इश्यूज बॉदर कर रहे हैं, जो भी आपकी तैयारी में बाधाएं उत्पन्न कर रहे हैं, जो भी इश्यूज you know obstacle कर रहे हैं या हैम्पर की हैम्पर कर रहे हैं आपकी पढ़ाई को, आपकी तैयारी को, उन्हें भी हम timely all the faculty members will keep coming and resolving आपके सारे कंसर्न्स को। तो कोई भी परेशानी होगी, कोई एग्जाम से रिलेटेड नोटिफिकेशन है, कोई अपडेट है, ये सारी बातें भी हम टाइमली आपको अपडेट देते रहेंगे। So don't worry about it, ये सारी चीज़ें भी will be taken care by Magnet Brains this complete free of cost module. Apart from that, क्या आप सोच सकते हो कि ये सारी चीज़ें हो जाने के बाद भी कहीं कुछ कसर बाकी ना रह गई हो, कहीं कुछ मिस ना हो गया हो, एक बार और फिर से दोहरा लेंगे, एक बार फिर से रिपीट कर लेंगे, एक बार फिर से रिवाइज कर लेंगे, एक वन शॉट रिविजन आपके लिए क्रिएट कर देंगे, ताकि यहाँ पर जितनी भी सारी चीज़ें आपको पढ़ाई गई हैं एक बार फिर से रिवाइज हो जाए, कुछ मिस हो रहा हो तो फिर से एक बार रिपीट हो जाए। बट हाँ, इस बात को समझिए स्टूडेंट्स, जैसा हम हर बार से डिस्कस करते हैं कि इस पार्ट को आप as an you know substitute मत यूज़ करिए कि सर ये वाला पार्ट स्किप करके हम रिवीजन देख लेते हैं। नहीं, ऐसा नहीं करेंगे हम स्टूडेंट्स। आप वन शॉट रिवीजन देखने योग्य या लायक तब होंगे जब आप ये सारी चीज़ें कर चुके होंगे, है ना। ये ऑल्टरनेटिव नहीं है, ये इसका ऑल्टरनेटिव नहीं है, इसकी एक एडिशनल एक add on extra step process है कि जब आप ये सारी चीज़ें कर चुके हो तब आप इस पर आए और फिर आप इसे एग्जीक्यूट करें। अपार्ट फ्रॉम that, हमेशा से हमारा पर्सनली मानना रहा है कि जेईई मेंस या जेई एडवांस या किसी भी एग्जाम की तैयारी करने का, उस एग्जाम को समझने का सबसे अच्छा तरीका है, one of the best ways is कि आप उसके पेपर्स को सॉल्व करें, उसके मॉक्स सॉल्व करें, क्योंकि जैसे ही आप जेईई मेंस देने, एडवांस देने सीधे सीधे चले जाएंगे तो वहाँ पर आपकी परफॉर्मेंस मैटर करेगी बहुत ज़्यादा कि इस तरीके की एग्जाम्स आपने इससे पहले कितनी बार दी हैं, उस एनवायरनमेंट को कितनी बार फेस किया। हम ज़्यादा से ज़्यादा मॉक्स भी लिखेंगे स्टूडेंट्स, हम ज़्यादा से ज़्यादा जेईई मेंस और एडवांस के मॉक्स देंगे ताकि हमारी इस एग्जाम की अंडरस्टैंडिंग और बेहतर तरीके से डेवलप हो पाए, हम इसे और अच्छे से समझ पाए, मतलब हम इस एग्जाम को और अच्छे से ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ के थ्रू समझेंगे ताकि हमारी इस एग्जाम की और अच्छी क्लैरिटी डेवलप हो। चलिए, विद that, बिना किसी डिले के आई होप आपको पता चला कि जेई कोर्स का जो मॉड्यूल है IIT JEE का Magnet Brains जो लेकर आता है, ये बिना किसी सब्सक्रिप्शन पे, बिना किसी एड ऑन मतलब हिडन फी के, बिना कोई हिडन एक्स्ट्रा चार्जेस के, सब कुछ जीरो कॉस्ट पर, मतलब बिना किसी चार्ज के, फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए क्या क्या Magnet Brains लेकर आता है। चलिए तो आज का लेक्चर शुरू करते हैं स्टूडेंट्स और समझना शुरू करते हैं कि किसी फंक्शन का इन्वर्स होता क्या है। आई होप आपको याद होगा जब हमने इन्वर्स फंक्शन के बारे में एक हल्का फुल्का सुपरफिशियल नॉलेज डेवलप करने की कोशिश की थी तो कुछ दो तीन चीज़ें डिस्कस की थी, उन्हीं से शुरुआत करेंगे स्टूडेंट्स कि इन्वर्स किसी भी फंक्शन का होता क्या है, वो एग्जिस्ट कब करता है। तो दो बातें समझिए स्टूडेंट्स। पहले तो इन्वर्स को मैं लेमैन टर्म में समझाऊं, एक स्टैंडर्ड सी नॉर्मल लैंग्वेज में समझाऊं। इन्वर्स की हम एक स्टैंडर्ड थ्योरेटिकल डेफिनेशन, एक मैथमेटिकल डेफिनेशन समझेंगे बेशक, लेकिन हम ये बात समझना चाह रहे हैं कि सर अगर मैं एक इन्वर्स एग्जिस्ट करता है तो क्या होता है, क्या निकलता है, मतलब क्या होता है वो एक्चुअली, मतलब अगर मैं ब्रेन में समझना चाहूँ तो वो एक्चुअली क्या होता है, हम वो समझना चाह रहे हैं। तो समझो स्टूडेंट्स, मान लो ये आपका डोमेन सेट है, राइट।
I hope you are realising domain set मतलब x की सारी पॉसिबल वैल्यूज और ये आपका को डोमेन सेट है। को डोमेन सेट मतलब जब आप x की वैल्यूज रखते हो तो y की क्या क्या वैल्यूज जनरेट हो सकती हैं या होनी चाहिए या हो पाएंगी, उन सारी वैल्यूज़ का जो सेट है वो होता है हमारा को डोमेन सेट। अब सर हमसे क्या कहा जा रहा है कि सर ये डोमेन सेट की कुछ वैल्यूज़ आप ट्राई करते हो, जैसे कुछ वैल्यूज़ होती हैं और इन कुछ वैल्यूज़ को जब आप एज एन इनपुट पास करते हो तो यहाँ पे को डोमेन में कुछ कुछ वैल्यूज़ जनरेट हो रही होती है ना, ऐसा कुछ हो रहा होता है। मतलब यहाँ पे कोई वैल्यू जनरेट हो जाती है, ये कोई वैल्यू जनरेट हो जाती है और ये कोई वैल्यू जनरेट हो जाती है। सर ऐसा कुछ सिनेरियो चल रहा होता है और अभी तक हमने कुछ चीज़ें ऐसी देखी हैं। बट सर अगर अगर मैं समझना चाहूँ तो मुझे ये पता है सर फंक्शन के डेफिनेशन से कि एफ ऑफ एक्स फंक्शन का ये मतलब होता है कि सर अगर आप एक्स की वैल्यू यहाँ पास करें तो जो वाई की वैल्यू जनरेट होती है वो मुझे यहाँ मिलती है। लेकिन सर क्या ऐसा सोचा जा सकता है कि मैं y की वैल्यूज़ किस x की वैल्यू से एसोसिएटेड है ये पता कर पाऊँ? मतलब देखो एक एग्जांपल समझो, जैसे मान लो मेरे पास एक एक्सप्रेशन है जैसे लिखा हुआ है x प्लस थ्री है ना। अब x के पास यहाँ पे कुछ वैल्यूज़ है, मान लेते हैं कुछ वैल्यूज़ है, जैसे एक वैल्यू थी लेट्स से लेट्स से थी वन, एक वैल्यू है लेट्स से थ्री, एक वैल्यू है फोर और एक वैल्यू है सेवन, है ना। तो सर जैसे ही आपने वन पास किया तो वन प्लस थ्री हो गया फोर, है ना। आपने थ्री पास किया तो let's say three plus three हो जाता है लेट्स से सिक्स, आपने फोर पास किया तो फोर प्लस थ्री लेट्स से हो जाता है सेवन, है ना। सेवन पास किया तो सेवन प्लस थ्री लेट्स से हो जाता है टेन। तो कुछ ऐसी सी वैल्यूज आ रही हैं। मतलब सर मुझे पता है सर वन लीड करता है फोर को, थ्री पास करने पर सिक्स आता है, फोर पास करने पर सेवन आता है, सेवन पास करने पर टेन आता है। कुछ ऐसे ऐसे पेयर्स बन रही हैं, डोमेन के एलिमेंट्स हैं, ये को डोमेन के एलिमेंट्स हैं। बट सर क्या मैं ऐसा भी सोच सकता हूँ, क्या मैं ऐसा भी पता कर सकता हूँ कि सर सोच के देखो कि मैं पूछना चाहूँ सर टेन एक्स की किस वैल्यू से आया होगा, मुझे कैसे पता चलेगा? तो यहाँ तो दिख रहा है सर बहुत नॉर्मल सा बहुत सिंपल सा फंक्शन है कि सर टेन एक्स की किस वैल्यू से आया होगा, तो ये किसके इक्वल है, वाई के इक्वल है। तो अगर अभी y को मैंने x की टर्म्स में लिखा है तो क्या मैं x को y की टर्म्स में लिख सकता हूँ? आई थिंक लिख सकता हूँ। मैं x को क्या लिख दूंगा, y माइनस थ्री। अब मुझसे कोई पूछे कि सर टेन एक्स की किस वैल्यू से आएगा, तो टेन क्या है, टेन सर y की पॉसिबल वैल्यूज हैं। तो y अगर टेन रखा तो टेन माइनस थ्री सेवन, तो सर जो टेन जनरेट हुआ होगा वो टेन सेवन से जनरेट हुआ होगा। मतलब अभी जो प्रोसेस हम x से y को लीड करने वाली देख रहे थे, अब हम देख रहे हैं y से x को लीड करने वाली। अब मैं देखना चाह रहा हूँ कि ये वैल्यू को जनरेट करने वाली वैल्यू क्या रही होगी, मतलब इसकी प्री इमेज क्या रही होगी। ये हमारे एलिमेंट्स हैं x के डोमेन सेट के, इनकी इमेजेस हैं सिक्स सेवन फोर और टेन। बट मैं कह रहा हूँ इन एलिमेंट्स की जो को डोमेन में एलिमेंट्स हैं इनकी प्री इमेजेस क्या रही होंगी, मतलब अगर ये y की वैल्यूज हैं तो किन x की हेल्प से ये जनरेट हुई होंगी, अगर मैं वो समझना चाहूँ तो उस केस के इस प्रोसेस को हम कहते हैं इनवर्स ऑफ अ फंक्शन। मतलब अब जब आपने x की टर्म्स में y को एक्सप्रेस कर रखा था तो तुमने उल्टा कर दिया, उल्टा क्या कर दिया, अब मैंने x को y की टर्म्स में एक्सप्रेस कर दिया। मतलब अब आपका फंक्शन y में बन रहा है x, मतलब ये जो फंक्शन बन रहा है ये y का एक फंक्शन है। I hope you are realising that. अभी तक लिबर्टी x के पास थी, x was behaving as an independent variable and y was that dependent variable. Dependent और इंडिपेंडेंट का मतलब क्या है सर? सर x के पास लिबर्टी थी, वो वन थ्री फोर सेवन कुछ भी हो सकता था और उसके अकॉर्डिंग y की वैल्यू डिसाइड हो रही थी। जैसे जब x वन हो रहा था तो y फोर हो रहा था, x थ्री होने पर y सिक्स हो रहा था, ऐसा कुछ।
लेकिन अब जब मैंने इसका इनवर्स लिखा, मैंने जब x को y की टर्म्स में एक्सप्रेस किया, so I gave the y a liberty, मैं y को अब एक लिबर्टी दे पा रहा हूँ कि सर अब आप y को इंडिपेंडेंट वेरिएबल की तरह ट्रीट करिए, मतलब आप कहिए कि y को जो होना है वो हो जाए। ऑब्वियसली वो उसके इसी पार्ट में से होगा जो y की अलाउड वैल्यूज है, यानी कोडोमेन में। तो सर जब y सिक्स होगा तो सिक्स माइनस थ्री कितना होगा, थ्री। तो सिक्स की जो प्री इमेज होगी वो क्या होगी स्टूडेंट्स, थ्री। अब मैं इनवर्स प्रोसेस कर रहा हूँ, मैं y से x की तरफ जा रहा हूँ। सर जब y सेवन होगा तो सेवन माइनस थ्री क्या होगा, फोर। तो सर सेवन फोर को लीड करेगा। आई होप आपको ये प्रोसेस समझ आ रही है, है ना। सिमिलरली सर जब y, y जब फोर होगा तो फोर माइनस थ्री वन, तो फोर किसको लीड करेगा, वन को। और सर जब y टेन होगा तो फोर टेन माइनस थ्री किसको लीड करेगा, सेवन को। तो इनवर्स ऑफ अ फंक्शन आपको समझ आ रहा है कि सर जब x पास करने पे y जनरेट हुआ करता था वो हमारा नॉर्मल स्टैंडर्ड फंक्शन हुआ करता था। तो इनवर्स मतलब इसको उल्टा कर देना, इसको उल्टा कर देना मतलब सर ये डिपेंडेंट वेरिएबल हुआ करता था इसको इंडिपेंडेंट बना देना, और ये जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल हुआ करता था इसको डिपेंडेंट बना देना इस फंक्शन पे। आई होप ये फंक्शनैलिटी आपको समझ आ रही है और ये चीज़ क्लियर हो रही है। मैं और एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ, या इसको मैं उल्टा करता हूँ। उल्टा करने में क्या किया, जो सारी वाई की वैल्यूज थी अब मैंने उसको इस तरफ ले आया। तो वाई की वैल्यूज़ क्या थी स्टूडेंट्स, वाई की वैल्यूज़ थी सिक्स सेवन फोर और टेन, है ना। तो वाई की वैल्यूज़ जो थी स्टूडेंट्स वो थी सिक्स सेवन फोर और टेन, है ना। उसी के करस्पॉन्डिंग अब जो हमारा फंक्शन है स्टूडेंट्स वो फंक्शन क्या है सर, फंक्शन है y माइनस थ्री, बट मैं अभी भी इस वाली साइड को, डोमेन को प्रेफर करूंगा x कहना और इसे प्रेफर करूंगा y कहना। तो मैं इसे कह रहा हूं स्टूडेंट्स x कहना, ये जो आपकी लेफ्ट हैंड साइड है स्टूडेंट्स इसे मैं प्रेफर कर रहा हूं कहना x, है ना। तो ये जो लिखा हुआ है स्टूडेंट्स इसको मैं क्या लिख दूंगा, ये जो लिखा हुआ है इसे मैं लिख दूंगा y माइनस थ्री को मैं लिख दूंगा x माइनस थ्री, मतलब मैं y वैल्यू को रिप्लेस कर दूंगा x माइनस थ्री से। तो मैं y को क्या कह दूंगा x माइनस थ्री, क्योंकि इस वाले पार्ट को मैं कहना चाह रहा हूँ x, तो मैं इसको क्या लिख दूंगा स्टूडेंट्स, मैं इसे लिख दूंगा इस फंक्शन की डेफिनेशन को f ऑफ x को x माइनस थ्री, है ना। लेकिन sir to be very honest f of x तो ये था ना, अब तो आपने इसका इन्वर्स कर दिया, आपने इसको इन्वर्ट कर दिया, डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट इंटरचेंज कर दिए, तो इसको एफ ऑफ एक्स कहने के बजाय हम कहेंगे एफ इनवर्स एक्स। आप इस बात को समझिए, इसका ये मतलब नहीं है स्टूडेंट्स कि एफ इनवर्स एक्स का मतलब होता है one upon f of x, है ना, ये मैंने कभी आपको नहीं सिखाया। आप इस बात को याद रखिएगा स्टूडेंट्स, एफ इनवर्स एक्स का मतलब one upon f of x नहीं होता है। मतलब हमने कभी ये नहीं सीखा ना स्टूडेंट्स कि जैसे आपको थोड़े बहुत इनवर्स फंक्शन पढ़ाए गए थे जब मैं साइन इनवर्स एक्स की अंडरस्टैंडिंग डेवलप करवाना चाह रहा था, तो मैं ये थोड़ी कह रहा था कि साइन इनवर्स एक्स का मतलब होता है वन अपॉन साइन एक्स। अगर आप लिखना चाहते हो वन अपॉन साइन एक्स तो उसका नोशन होगा कि आप लिखोगे sine x to the power minus one. ये एक एक्सेप्शनल बात है स्टूडेंट जो आपको ध्यान रखनी होगी, है ना। Sine to the power minus one x का मतलब ये वन अपॉन साइन एक्स वाली बात नहीं है, रेसिप्रोकल वाली बात नहीं है, ये साइन इनवर्स एक्स है, एक इनवर्स फंक्शन का नोशन है। तो एफ इनवर्स एक्स का मतलब one upon f of x नहीं होता है, इसका मतलब होता है एफ के इनवर्स, मतलब एक्स और वाई की वैल्यूज इंटरचेंज कर देना, मतलब को डोमेन को डोमेन बना देना और डोमेन को को डोमेन। आप सोचो स्टूडेंट्स, जैसे ही आप सिक्स पास करोगे तो सिक्स माइनस थ्री कितना हो जाएगा, थ्री, तो सिक्स को पॉइंट करेगा थ्री को। जैसे आप सेवन पास करोगे तो सेवन माइनस थ्री कितना होगा, फोर, तो सेवन किसको डिनोट करेगा, फोर को। जैसे आप फोर पास करोगे तो फोर माइनस थ्री वन, तो फोर किसको पॉइंट आउट करेगा, वन को। और टेन पास करोगे तो टेन माइनस थ्री सेवन, तो किसको डिनोट करेगा, सेवन को। Are you realising? वही सेम चीज़ें हैं सर, वही सेम फंक्शन है, बट बस क्या हो गया, ये जो सिक्स सेवन फोर टेन थे वो आपके इस तरफ आ गए, वो आपके डोमेन सेट पे आ गए, सिक्स सेवन फोर टेन। और सर जो आपका डोमेन था वन थ्री फोर सेवन, जो आपका डोमेन हुआ करता था वन थ्री फोर सेवन, वो आपके को डोमेन में चला गया। तो पहला चीज़, पहली चीज़ जो ऑब्जर्व करने लायक है वो ये कि जब आप इन्वर्स फंक्शन बनाते हो, ऑब्वियसली जब आप इन्वर्स फंक्शन बनाते हो, है ना, तो ये आपका क्या होता है, ये को डोमेन जो हुआ करता था वो क्या बन जाता है, डोमेन, मतलब इंटरचेंज हो जाती हैं चीज़ें। और जो आपका को डोमेन हुआ करता था वो क्या बन जाता है अब आपका codomain. To be very honest students, अब इन्वर्स फंक्शन में एक बात आप हमेशा याद रख सकते हो कि को डोमेन और रेंज सेम होंगी, को डोमेन और रेंज सेम होगी और फंक्शन वन वन होगा। ये क्यों कह रहे हो सर आप, ऐसी बातें क्यों कर रहे हो, मतलब हमें समझ नहीं आ रही है, तो अजीब सी बात आपने कह दी। मैंने यहाँ पर जानबूझ के एक मेनी टू वन सिनेरियो बनाने की कोशिश की थी, बट वो फाइनली हमने हटा दिया था और उसको हम सिर्फ सेवन के पास ही लेके गए थे, है ना। ये वाला सिनेरियो मैं हटा रहा था, है ना। मैं ये कहना चाह रहा था कि सिक्स को पॉइंट आउट कर रहा है और सेवन के लिए ये एक अलग मैपिंग है, है ना। <clears throat> मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ स्टूडेंट्स कि इसका वन वन होना ज़रूरी है। आप समझो, आप एक छोटी सी बात याद करो स्टूडेंट्स, हमने समझा है कि अगर फंक्शन में वन वन नहीं रहा, सोच के देखो, अगर ये एक मैपिंग है और ये एक मैपिंग है और ये मेनी टू वन मैपिंग है, अगर ये कुछ ऐसा रहा और ये कुछ ऐसी मैपिंग रही, है ना, ये कुछ एलिमेंट्स थे और इनकी मैपिंग कुछ ऐसी हो गई। जैसे ही इसके इन्वर्स की प्रोसेस निकालूंगा तो इन्वर्स क्या होगा, ये यहाँ रह जाएगा, तो ये जो पार्ट है, ये जो को डोमेन है, अब ये डोमेन बन जाएगा और ये वहाँ चला जाएगा, है ना। और हमें पता है इसका ये वाला जो एलिमेंट था इसकी मैपिंग इसके इन दोनों से होगी, क्योंकि हमें पता है को डोमेन डोमेन बन जाता है और डोमेन को डोमेन बन जाता है, दोनों इंटरचेंज हो जाते हैं, उसका ये वाला जो एलिमेंट था इसकी मैपिंग यहाँ से हो जाएगी। बट do you realise कि सर ये तो फंक्शन की डेफिनेशन का वायलेशन है, इस बारे में हमने बात की है स्टूडेंट्स, याद करो ये फंक्शन की डेफिनेशन का वायलेशन इसलिए है क्योंकि हमने पढ़ा है सर डोमेन में जो एलिमेंट्स होते हैं, पहली बात तो हर एलिमेंट की एक यूनिक इमेज होनी चाहिए, मतलब सर इस एलिमेंट की एक यूनिक इमेज होनी चाहिए, ये तो दो को पॉइंट आउट कर रहा है, ये इसे और इसे दोनों को पॉइंट आउट कर रहा है, तो ये तो फंक्शन की डेफिनेशन का ही वायलेशन हो जा रहा है ना। तो पहली कंडीशन तो ये स्टूडेंट्स कि जब आप इन्वर्स निकालोगे, जब आप इन्वर्स निकालोगे तो वो फंक्शन कैसा होना चाहिए, वो वन टू वन होना ज़रूरी है। उस फंक्शन का वन टू वन यानी एक और लैंग्वेज में मैं कहूँ तो उस फंक्शन का इंजेक्टिव होना ज़रूरी है। उस फंक्शन के मेनी टू वन होने की केस में उसका इन्वर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। आई होप ये बात आपको समझ आ रही है। सिमिलरली सर अगर मैं एक और कंक्लूजन निकालूं किसी फंक्शन के इन्वर्स को डिफाइन करने के लिए, तो आप याद करो स्टूडेंट्स, अगर वो फंक्शन इनटू रहा होता, अगर वो एक फंक्शन इनटू रहा होता, मतलब मान लो सर इसका ये एक इमेज है, सर मान लेते हैं, चलो आपने कहा वन वन तो हम वन वन तो बना लेते हैं, बट आई होप इंटू होने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर एक एलिमेंट खाली है, आई होप फंक्शन में अलाउड है, फंक्शन में क्या अलाउड है, मेनी वन होना अलाउड है, पर इन्वर्स में अलाउड नहीं है, तो वन वन बना लिया सर, अच्छी बात है। लेकिन सर फंक्शन में ऑन टू इंटू अलाउड है, फंक्शन इंटू होते हैं, मतलब यहाँ पे कोई एलिमेंट खाली छोड़ दिया तो चलता है, ये तीनों रेंज में आ जाते हैं, ये कोडोमेन का पार्ट बन जाता है, मतलब कोडोमेन में चारों आ जाते हैं, तो ठीक है सर। लेकिन क्या मैं इसका इन्वर्स डिफाइन कर सकता हूँ सर? अगर आपके थ्योरी से अगर इसका इन्वर्स डिफाइन करें तो कोडोमेन क्या बन जाएगा, डोमेन। तो अगर इसका इन्वर्स बनाएंगे तो ये वाला पार्ट इधर आ जाएगा, तो ऐसे चार एलिमेंट आ जाएंगे मेरे पास, है ना।
और ये वाला पार्ट हमारा क्या बन जाएगा, कोडोमेन की तरफ, तो ये कुछ ऐसा से चला जाएगा, है ना। लेकिन सर जब इस बार देखेंगे तो एक एलिमेंट तो इससे लिंक था, तो इनवर्स की डेफिनेशन हो जाएगी, एक एलिमेंट और लिंक था सर, वन वन तो था ही है, तो वन वन तो चला। लेकिन सर वापस आपने गड़बड़ कर दी। आपने कैसी गड़बड़ कर दी सर? सर आपने ये गड़बड़ कर दी कि आपने ध्यान नहीं दिया, लेकिन आपने सर जब डोमेन बनाई तो डोमेन में एक एलिमेंट खाली छोड़ दिया। अरे फंक्शन की डेफिनेशन क्या होती है स्टूडेंट? सर फंक्शन की डेफिनेशन ही बड़ी सिंपल सी होती है कि सर डोमेन के अंदर हर एलिमेंट की each and every single element should have a unique element, unique image. मतलब डोमेन के अंदर कोई भी एलिमेंट खाली नहीं छोड़ना चाहिए। ये फंक्शन की डेफिनेशन का क्लियर सा एक अंडरस्टैंडिंग है। मतलब सर समझ आया कि अगर फंक्शन एक इनटू फंक्शन होता तो भी उसका इन्वर्स बनाना मुश्किल है, इम्पॉसिबल है, वो क्रिएट नहीं हो सकता। मतलब मैं ये कहूँगा कि किसी भी किस तरह के फंक्शन को स्टूडेंट्स किसी भी एक एक इनटू फंक्शन को, मतलब इनटू के इनटू फंक्शन का इन्वर्स फंक्शन नहीं बना सकते। और अगर इनटू फंक्शन का इन्वर्स नहीं बना सकते तो एक और कंडीशन आ रही है कि किसी भी फंक्शन का स्टूडेंट्स इन्वर्स तभी एग्जिस्ट करेगा, इन्वर्स तभी एग्जिस्ट करेगा, उसके लिए एक और कंडीशन है कि उस फंक्शन का ऑन टू होना ज़रूरी है। और ऑन टू को हमने क्या कहना सीखा है सर? ऑन टू को हमने कहना सीखा है उस फंक्शन का सर्जेक्टिव होना ज़रूरी है। तो क्या फाइनली आपको सिंपल सी लाइन समझ आई? सिंपल सी लाइन बड़ी सिंपल सी है स्टूडेंट्स कि कोई भी फंक्शन का इन्वर्स, किसी भी फंक्शन का इन्वर्स तभी एग्जिस्ट करेगा जब दो बातें फुलफिल हों। पहला तो वो क्या हो स्टूडेंट्स, वो फंक्शन वन टू वन हो, और दूसरी बात क्या होनी चाहिए स्टूडेंट्स, वो क्या हो, ऑन टू। याद आ रहा है स्टूडेंट्स आपको? और सिंपल लैंग्वेज वगैरह में लिखना चाहूँ तो किसी भी फंक्शन का इन्वर्स तब एग्जिस्ट करेगा वन टू वन, मतलब वो कैसा फंक्शन हो सर, वो एक इंजेक्टिव फंक्शन हो, एंड ऑन टू मतलब क्या सर, सर वो एक सर्जेक्टिव फंक्शन हो। क्या आपको ये दोनों लाइन्स याद आ रही हैं स्टूडेंट्स? और क्या आपको याद आ रहा है अगर कोई function injective as well as surjective है तो उसे एक सिंपल सी लैंग्वेज में उसे लेमेन हम एक स्टैंडर्ड सी लेमेन टर्म में क्या कहते हैं सर, हम उस तरह को कहते हैं बाइजेक्टिव फंक्शन। तो आप पहली कंडीशन तो याद रखेंगे स्टूडेंट्स कि किसी भी फंक्शन का इन्वर्स सिर्फ और सिर्फ तब निकाला जा सकता है जब वो एक कैसा फंक्शन हो, बाइजेक्टिव। तो हमेशा याद रखिएगा कि इन्वर्स सिर्फ बाइजेक्टिव फंक्शंस के ही एग्जिस्ट करते हैं, सबसे ज़रूरी और सबसे पहली बात। जैसे अगर मैं एक स्टैंडर्ड सा एग्जांपल लेके बताऊं स्टूडेंट्स, जैसे एक फंक्शन था मान लो एक्स स्क्वायर है ना, और ये फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, और ये कहाँ से कहाँ तक डिफाइंड है सर, इसकी डेफिनेशन है एफ आर टू आर है ना, उसने कह दिया आर से आर, सारे आर से सारे आर में डिफाइंड है। तो आपने क्या कहा सर, तो इसकी अगर मैपिंग करता तो कुछ ऐसी दिखती, मैं कुछ सिंपल से कुछ नंबर्स ले रहा हूँ, सारे नहीं ले रहा हूँ ना। जैसे यहाँ पे दिखता माइनस टू, यहाँ पे दिखता minus one, zero, plus one भी दिख जाता और लेट्स से प्लस टू भी दिख जाता है ना। और इसकी मैपिंग अगर मैं करता तो माइनस टू की मैपिंग किससे हो रही होती सर, फोर से, है ना। माइनस वन की मैपिंग किससे हो रही होती, प्लस वन से। जीरो की मैपिंग किससे हो रही होती, जीरो से। टू की मैपिंग भी फोर से हो रही होती और वन की मैपिंग भी वन से हो रही होती। और इसमें काफ़ी सारे एलिमेंट्स खाली रह जाते क्योंकि आपने आर को डोमेन बनाया तो यहाँ पे भी सारे नंबर्स आते, जैसे माइनस टू आता, माइनस वन आता, प्लस वन आते, ऐसे सारे नंबर्स आते। अब आप समझो स्टूडेंट्स, इसको जैसे ही आप इन्वर्स बनाओगे तो ये बनेगा आपका क्या, डोमेन। डोमेन में पहली बात तो ये सब खाली रह जाने वाले हैं क्योंकि इनकी कोई इमेज नहीं मिलेगी, प्री इमेज नहीं मिलेगी, है ना। दूसरी बात, ये सारे एलिमेंट्स की मैनी टू वन मैपिंग है तो वहाँ पे वन टू मैनी हो जाएगा और वन टू मैनी फंक्शंस नहीं होते। तो do you realise इस फंक्शन का बाइजेक्टिव होना ही अभी प्रॉब्लम में है, ये बाइजेक्टिव ही नहीं है तो इसका इन्वर्स नहीं निकाला जा सकता। लेकिन अगर मैं इसे थोड़ा रिस्ट्रिक्ट कर देता, इसे मैं थोड़ा you know थोड़ा you know मॉडरेट कर देता, इसको थोड़ा सा मैं अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर लेता, तो इस फंक्शन का मैं डेफिनेटली इन्वर्स निकाल सकता था। मतलब अगर मेरे पास दिया होता मान लो एफ ऑफ एक्स, लेकिन ये जो डिफाइंड है फंक्शन ही मान लेते हैं सारे आर से, मतलब सारी लेट्स से आर प्लस से, एल एच से सारे, हाँ आर प्लस से आर में ही डिफाइन कर लेते हैं ताकि आपको क्लियर है, आर प्लस से लेट्स से आर प्लस में ही डिफाइंड है। अब ये फंक्शन कैसा है, फंक्शन क्या है सर, फंक्शन की डेफिनेशन है f of x as x square. अब अगर आप इस फंक्शन को देखें सर, तो अब ये फंक्शन क्लियरली बाइजेक्टिव है। आप सोच के देखो, आप अपने डोमेन में सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू रखिए, आपने जीरो तक को नहीं रखा, जीरो रख लोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है स्टूडेंट्स, बट मान लो आपने सारी पॉजिटिव वैल्यूज़ को ही रखा, जैसे आपने रखा one, one point five, two, two point three, two point nine, three, ऐसे सारी वैल्यूज़ रखी है ना। और ये जब वैल्यूज़ रखी तो इनकी मैपिंग क्या होगी सर, वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, इवन बीच में और भी सारे नंबर्स होंगे, बस मैं कुछ रैंडम से एग्जाम्पल्स लेके आपको बता रहा हूँ। थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होगा। इवन आप सोच रहे हो कि सर टू तो मिलेगा नहीं, नहीं मिलेगा ना, टू का अंडर रूट क्या होगा, तो टू का अंडर रूट होगा अंडर रूट टू। तो ऐसी सारी मैपिंग आपको मिलेगी, सारे नंबर्स मिलेंगे, हर चीज़ मिलेगी। तो यहाँ पे भी सारे रियल नंबर्स होंगे, उनके अंडर रूट मुझे यहाँ मिलेंगे, और ये सारे पॉजिटिव रियल नंबर है, तो सर नेगेटिव ना यहाँ होंगे ना यहाँ होंगे। तो क्लियरली ये एक one to one onto function बनेगा, क्योंकि हर वैल्यू यहाँ की यूटिलाइज होगी, ऐसा कोई एलिमेंट नहीं होगा जिसकी प्री इमेज नहीं होगी। आप एक पॉजिटिव रियल नंबर सोच के बताओ जिसका अंडर रूट एग्जिस्ट नहीं करता हो, करता है सर, डेफिनेटली करता है। दूसरी बात सर, एक और खास बात, क्या यहाँ पे मैनी टू वन मैपिंग बनेगी सर? दो की नहीं सेम, दो अलग अलग नंबर्स का स्क्वायर सेम होता है क्या? नहीं होता है, अगर वो नेगेटिव होता तो होता, बट यहाँ सारे पॉजिटिव नंबर्स हैं, तो वो भी सवाल खत्म हो गया। मतलब क्लियरली एक वन वन ऑन टू है, वन वन ऑन टू मतलब इंजेक्टिव, तो इस फंक्शन का इन्वर्स आप निकाल सकते हो। मतलब इसकी डेफिनेशन को अगर मैंने रीडिफाइन किया होता, अगर इसकी डेफिनेशन को रीडिफाइन कर दो तो वो डेफिनेटली क्या बन जाता है, वो बाइजेक्टिव बन जाता है और उसका इन्वर्स निकाल सकते हैं। यही बात हमने साइन एक्स कॉस एक्स और इनके साथ डिस्कस की थी, क्लास याद करो। साइन एक्स और कॉस एक्स इनके साथ प्रॉब्लम क्या थी सर? साइन एक्स एक मैनी वन फंक्शन था, और जैसे ही मैनी वन फंक्शन था, साइन एक्स याद आ रहा है ना स्टूडेंट्स, एक मैनी वन फंक्शन था, तो उस वजह से इसका बाइजेक्टिव होना मुश्किल में था। ये एक मैनी टू वन फंक्शन था, है ना, और उस वजह से इसको हम डिफाइन नहीं कर पा रहे थे। बट हमने क्या किया, हमने इसके डोमेन और रेंज को थोड़ा रिस्ट्रिक्ट किया। हमने बोला सर साइन एक्स को रुको, थोड़ा आप ठीक से बनाओ, आप साइन एक्स को पूरा मत बनाओ सर, आप साइन एक्स को कुछ ऐसा बनाओ, आप साइन एक्स को उठाओ सर, लेकिन कहाँ से उठाओ सर? सर मान लेते हैं आप जीरो से उठा रहे हो, या रादर आप एक काम करो सर माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक ले लो। तो जैसे ही माइनस पाई बाई टू से लिया तो वो जीरो तक जा रहा था सर कुछ ऐसा, और जीरो से होते होते वो पाई बाई टू तक चला जा रहा था, मतलब पाई बाई टू पे सर वो वन हो जा रहा था, और माइनस पाई बाई टू पर वो क्या हो जा रहा था स्टूडेंट्स, माइनस वन। तो अगर ऐसा कुछ चल रहा होगा तो आपका फंक्शन डेफिनेटली क्या होगा सर, आपका फंक्शन उस केस में एक सिंपल सा वन वन ऑन टू फंक्शन होगा, क्योंकि सर मैनी वन को आपने रोक दिया बनने से, इसका वापस अगर थोड़ा भी एक्सटेंड करता तो फिर वो मैनी वन बन जाता, तो पहले तो बनने से मैंने रोक लिया। दूसरी बात मैंने क्या किया सर, मैंने इसको वन वन के साथ ऑन टू भी बना लिया। कैसे ऑन टू बना लिया, अब मैंने साइन एक्स के डेफिनेशन को रिस्ट्रिक्ट कर दिया। मैंने साइन एक्स की डेफिनेशन को ऐसा रिस्ट्रिक्ट किया कि मैंने इसका डोमेन बोला सर माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, अब सारे रियल नंबर्स मत लो, आप सारे रियल नंबर्स मत लो, और इसकी रेंज तो वही है सर क्या, माइनस वन से वन, तो उसकी रेंज को माइनस वन से वन तक रख लीजिए। तो आपके फंक्शन की डेफिनेशन आपने बना दी, आपने फंक्शन की डेफिनेशन को रीडिफाइन किया, कस्टमाइज किया अपनी नीड के अकॉर्डिंग, और आपने फंक्शन क्या बनाया, साइन एक्स। तो हाँ सर, जैसे ही आपने इस फंक्शन को इस तरीके से डिफाइन किया, उसके डोमेन और रेंज को आपने रिस्ट्रिक्ट किया, तो डेफिनेटली अब वो फंक्शन डिस्कवरेबल है, अब उस फंक्शन का इन्वर्स निकाला जा सकता है। और इसका इन्वर्स याद करो स्टूडेंट्स ने याद किया था, एक्स को वाई से वाई को एक्स से रिप्लेस कर दो, मतलब बस इंटरचेंज कर दो, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में शफलिंग कर दो, चीज़ें बदल जाएंगी और चीज़ें हो जाएंगी। मतलब अभी मैं आपको बस एक कंसेप्ट समझाना चाह रहा हूँ, एक छोटी सी बात समझाना चाह रहा हूँ कि फंक्शंस बाइजेक्टिव बनाए जा सकते हैं अगर उनकी डोमेन और रेंज को थोड़ा सा वर्कआउट किया जाए, और बेशक उनसे फिर हम उनका इन्वर्स निकाल सकते हैं। तो पहली कंडीशन, पहली लर्निंग आज के लेक्चर की, किसी भी फंक्शन का इन्वर्स तभी एग्जिस्ट करेगा जब वो क्या हो, बाइजेक्टिव। इसी बात से इस फंक्शन को समझने की कोशिश करते हैं। अभी हम डिस्कस करेंगे स्टूडेंट्स की किसी भी फंक्शन का इन्वर्स कैसे निकाला जाता है, इन्वर्स फंक्शन की प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, उन पर कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे। बट मैं बस एक छोटा सा नोशन देना चाह रहा हूँ कि बाइजेक्टिव होना बहुत ज़रूरी है। ये बात याद रखना स्टूडेंट, जनरली स्टूडेंट्स इस बात में गलती कर जाते हैं, वो ये नहीं देखते कि फंक्शन बाइजेक्टिव है नहीं, वो बस इन्वर्स निकालना शुरू कर देते हैं। तो श्योर इंश्योर करिएगा कि वो बाइजेक्टिव हो, है ना। बाइजेक्टिव ही नहीं हुआ तो निकालने का मतलब नहीं है, मतलब आप डेफिनेशन दे दोगे पर वो हो सकता है गलत हो, मतलब ऑप्शन में लिखा होगा कहीं नन ऑफ these, वो आप क्लिक भी नहीं करोगे, आप देखोगे भी नहीं। नन ऑफ these तभी लिखा होगा ना जब वो बाइजेक्टिव ना हो, मतलब उस फंक्शन का इन्वर्स निकाला ही नहीं जा सकता है। तो आपने तो मैथमेटिकली निकाल दिया पर वो एक फंक्शन ही नहीं है तो आप क्या कर लोगे फिर, तो वहाँ पे प्रॉब्लम आएगी। तो इन सब बातों का हमें ध्यान रखना पड़ेगा, है ना। जैसे अगर आपका एक फंक्शन था, चलो इस बारे में हम बात करेंगे जब इन्वर्स निकालना सीखेंगे। अभी इन्वर्स ऑफ अ फंक्शन की मैथमेटिकल डेफिनेशन क्या है स्टूडेंट्स? सर एफ एक्स से वाई में एक फंक्शन है, मतलब x as an input y as an output generate हो रहा है। Be a function defined by y is equals to f of x, है ना। तो ये हमारा इसकी डेफिनेशन है, such that f is both one to one and onto। देखो उसने खुद लिखा है कि f का बाइजेक्टिव होना बहुत ज़रूरी है। सर f का वन टू वन यानी इंजेक्टिव एंड ऑन टू यानी सर्जेक्टिव होना बहुत ज़रूरी है। तो वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है then there exist a unique functioning, मतलब इसका एक और यूनिक फंक्शन एग्जिस्ट करता है। हमेशा याद रखना इनवर्स हमेशा यूनिक होता है, मतलब किसी फंक्शन का अगर इनवर्स एग्जिस्ट करता है तो वो यूनिक होता है। यूनिक मतलब उसके अलावा कोई और इन्वर्स नहीं होगा, अगर हुआ तो वो वही होगा जो वो एक बन सकता है। कैसे sir? G of y to x, मतलब इस जी में आप इनपुट दोगे वाई और आउटपुट आएगा एक्स। जो आप एक्स इनपुट देके वाई आउटपुट ला रहे थे उसका उल्टा प्रोसेस याद आया ना स्टूडेंट्स, कि अब y as an input pass करेंगे और x as an output generate होगा, such that for each y belonging to y g of y will be equal to x। आपको बात डाइजेस्ट हो रही है स्टूडेंट्स कि सर वो जो सारे y आप पास करोगे उन पे वही x जनरेट होंगे जिन x को पास करने पर वही y जनरेट हो रहे थे। ये लाइन समझ आ रही है स्टूडेंट्स? आई होप यही वही बात है जो मैं यहाँ पर आपको समझाना चाह रहा था जब हमने इनवर्स फंक्शन की एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना शुरू की थी। याद आ रहा है स्टूडेंट्स ये वाला एग्जाम्पल? मैं कहना चाह रहा था कि सर जब वन पास करने पर फोर आता है तो मैं एक ऐसा फंक्शन ढूंढ रहा हूँ जिसमें फोर का पास करने पर वन आ जाए। आई होप आपको समझ आ रहा है। मतलब अगर फंक्शन था एक्स प्लस थ्री तो इसका इन्वर्स क्या बन गया था सर? इसका इन्वर्स बन गया था एक्स माइनस थ्री, है ना। हम y को आखिरी में कैसे रिप्लेस कर देते हैं, x से, तो इसका इन्वर्स हमने कैसे डिफाइन किया था, वो डिफाइन किया था x minus three. I hope ये बात आपको समझ आ रही है कि इन्वर्स फंक्शन की बेसिक सी डेफिनेशन क्या होती है और इन्वर्स फंक्शन क्या होते हैं, वो कैसे बिहेव करते हैं और उनको कैसे निकाला जाता है। निकाला जाता है पर और डिटेल डिस्कशन हम करेंगे, बट फिलहाल आई होप आपको इन्वर्स फंक्शन अच्छे से समझ आ रहा है। वो क्या कहना चाह रहा है, the function g so defined is called the inverse of a function f। और एक और खास बात है हमेशा स्टूडेंट्स याद रखिएगा, कि किसी फंक्शन का इनवर्स का फंक्शन कंपोजिट के साथ या उसके इनवर्स का उस फंक्शन पर कंपोजिट हमेशा एक्स के इक्वल होता है। ये बात तो हमेशा ट्रू होगी ना सर, सोच के देखो। आप क्या कहना चाह रहे हो? आप कहना चाह रहे हो सर एफ ऑफ एक्स के अंदर, एफ ऑफ एक्स के अंदर एक तो फंक्शन है आपका एफ ऑफ एक्स, है ना, और एक फंक्शन है आपका एफ इनवर्स ऑफ एक्स, है ना। तो सर अगर आप f of f inverse of x निकालें, मतलब आप निकालना चाह रहे हो f of f inverse of x, है ना, या फिर सर आप निकालना चाह रहे हो क्या, आप निकालना चाह रहे हो f inverse of f of x, है ना। तो ये हमेशा आपको x जनरेट करके देखा, ये हमेशा आपको x जनरेट करके देखा। आप सोचो कि इन दोनों ही की वैल्यू x की होंगी, ज़रा दिमाग लगा के बताइए। मैं चाहता हूँ कि इस बात को एक बार आप खुद से सोचें, जो लाइन लिखी हुई है इस बात को एक बार आप खुद से सोचें कि ऐसा क्यों ट्रू है, ज़रा दिमाग लगाइए स्टूडेंट्स। इसी लाइन को मैं प्रूव करूंगा, मैपिंग के थ्रू समझा दूंगा, बट फिलहाल एक बार खुद से ट्राई करिए स्टूडेंट्स। जल्दी से इस लाइन को समझिए, फिर हम आते हैं हमारे आगे वाले पार्ट पे जहां पर हम डिस्कस करेंगे कि इनवर्स निकाला कैसे जाता है। बट पहले एक बार खुद से मुझे सोचकर बताइए कि ये क्यों ट्रू है स्टूडेंट्स। क्या आपने सोचा कि ये बात क्यों ट्रू है स्टूडेंट्स? बिल्कुल बेसिक सी अंडरस्टैंडिंग, एक सिंपल सा लॉजिक लगाओ, वो वही बना के दे रहा है। जैसे समझो एफ ऑफ एक्स क्या होता है सर, एफ ऑफ एक्स यहाँ से यहाँ पे रीड करता है, मतलब अगर एक्स की कोई वैल्यू पास करी तो वाई की कोई वैल्यू जनरेट होती है। ये आपका क्या है एफ ऑफ एक्स। और एफ इनवर्स ऑफ एक्स क्या होता है sir, f inverse of x क्या होता है सर, वाई की वैल्यू इसमें पास करी तो वो एक्स की ये वाली वैल्यू जनरेट करता है। आई होप यही प्रोसेस है हमारी। सर अब आप f of inverse, f of f inverse of x निकाल रहे हो, मतलब आपने क्या किया सर, आपने पहले एफ ऑफ एक्स के अंदर माना सर एक्स पास किया तो ये पास किया तो ये क्या हुआ एफ ऑफ एक्स, और फिर इसका इनवर्स ले ले रहा, मतलब वाई को वापस पास कर दिया तो वापस एक्स ही तो जनरेट होना है। क्या आपको मेरी लाइन समझ आ रही है? मैं कह रहा हूँ मान लो मैं निकालना चाह रहा हूँ f of f inverse of x, है ना, मैं कंपोजिट फंक्शन निकालना चाह रहा हूँ, तो समझो बात को, एक बात समझो, मैं आउटसाइड इन अप्रोच यूज करता हूँ, तो एफ के अंदर एफ इनवर्स एक्स पास करते हैं, है ना, एफ के अंदर एफ इनवर्स एक्स पास किया और एफ इनवर्स एक्स क्या है sir, f inverse x y ही है, तो एफ के अंदर अगर ये पास किया एफ इनवर्स एक्स तो वापस क्या बना देगा सर, वो वापस एक्स ही तो बनाएगा। क्या आपको ये बात समझ आ रही है? मतलब आप यूं घूम के वापस यहीं आ रहे हो, आप समझ पा रहे हो? या फिर ऐसा उल्टा किया होता सर, आपने ऐसा किया होता f inverse of f of x, ये समझ आ रहा है स्टूडेंट्स, एफ इनवर्स एक्स के साथ अब आपने एफ इनवर्स के अंदर एफ ऑफ एक्स पास किया, तो अब अगर आपने एफ ऑफ एक्स पास किया तो वापस वही कहानी हो रही है। अब आप क्या निकाल रहे हो, यहाँ पे आप निकाल रहे थे, एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ कंफ्यूजन, तो f of f inverse of x है ना, तो यहाँ से मैं आउटसाइड इन अप्रोच यूज करूँ, तो मैं अगर f of f inverse of x निकालूँ तो एफ इनवर्स ऑफ एक्स क्या होगा सर, यानी ये वाली वैल्यू पास करना, एफ इनवर्स ऑफ एक्स मतलब एक्स वाली वैल्यू पास करना, तो जब ये पास कर रहे हो तो एफ ऑफ एक्स मतलब वो वही तो घुमा के ला रहे हो आप। देखो यहाँ पे सोचो, यहाँ पे और क्लियर होगा। जैसे अगर f inverse of f of x निकालना है, पहले आपने एफ ऑफ एक्स मतलब पहले एक्स पास किया सर, एक्स पास किया तो बना f of x, f of x क्या होता है सर, बना वाई, मतलब आप निकाल रहे हो एफ इनवर्स ऑफ वाई, तो एफ इनवर्स ऑफ वाई मतलब क्या, एफ इनवर्स के अंदर ये पास किया तो एफ इनवर्स ऑफ वाई क्या बना देगा, वापस एक्स। तो बात वहीं वहीं घूमने वाली है। क्या आपको ये बात डाइजेस्ट हो रही है? मैं इसको इस वाले एग्जाम्पल से समझाता हूँ स्टूडेंट्स। ये वाला सिनेरियो याद करो, हमने जब ये वाला सिनेरियो देखा था, हमारा फंक्शन क्या था सर, हमारा फंक्शन था वो एक y is equals to x plus three, याद करो स्टूडेंट्स, है ना। ये आपका बेसिकली क्या था एफ एक्स, है ना। लेकिन हमने जब इसका इन्वर्स डिफाइन किया था तो ऐसे सोचो स्टूडेंट्स, जैसे अगर मैंने पास किया क्या, अगर मैंने इसका इन्वर्स बनाया तो ये क्या है बाय द वे, ये आपका एफ एफ ऑफ एक्स है ना। वाई को अगर मैं लिखना चाहूँ तो ये क्या है स्टूडेंट्स, ये है एफ ऑफ एक्स। अब आप निकालो अगर f inverse of x, f inverse of x क्या आ रहा था, जहाँ तक मुझे याद है एक्स माइनस थ्री आ रहा था।
है ना, बिल्कुल सही, एक्स माइनस थ्री आ रहा था। अब मैं एक वैल्यू ले लेता हूँ, जैसे यहाँ पे वैल्यू थी फोर, है ना, जैसे ही फोर पास किया तो फोर प्लस थ्री कितना हो जा रहा था, सेवन, और जैसे ही सेवन पास करोगे तो सेवन माइनस थ्री कितना हो जाएगा, फोर। तो ये आपका क्या है, ये है एफ ऑफ एक्स, और इधर से इधर की मैपिंग कर दोगे तो हो जाएगा एफ इनवर्स ऑफ एक्स। अब कोई कह रहा है f of f inverse of x, अगर आप निकालते हैं, आप क्या निकालते हैं, f of f inverse of x, अगर आप ऐसा निकालते हो तो आप क्या कर रहे हो sir, f inverse of x pass करो पहले तो, तो एफ इनवर्स ऑफ एक्स मतलब क्या, f inverse of seven pass करो। तो अब आप निकालने वाले हो एफ ऑफ सेवन। क्या आपको बात समझ आ रही है स्टूडेंट्स? अब आप जैसे ही निकालो कि क्या आपको बात डाइजेस्ट हो रही है, ध्यान से सुनिए। F of f inverse of x, जैसे ही एक्स पास किया तो आप एक्स पास कर रहे हो तो एक्स की वैल्यू जैसे अभी थोड़ी देर के लिए क्या पास कर दे रहा हूँ, सेवन, तो आप पास कर रहे हो एफ इनवर्स ऑफ सेवन, और एफ इनवर्स ऑफ सेवन क्या है, फोर, और एफ ऑफ फोर क्या है, सेवन। तो वापस हम वहीं पहुंच गए। क्या आपको बात समझ आई मैं जो कहना चाह रहा हूँ? और दूसरी बात, अब अगर मैं क्या निकालना चाहता, मैं निकालना चाहता मान लो f inverse of f of x, अगर यहाँ पे पास किया होता तो सोच के देखो मैं एक्स की जगह कुछ भी रख लेता हूँ, जैसे मैंने एक्स की जगह रखा फोर, एक्स की जगह रखा फोर, तो आप निकाल रहे हो f of four, f of four कितना होता है, सेवन, तो यहाँ पे आया एफ ऑफ फोर सेवन, फिर निकाल रहे हो एफ इनवर्स ऑफ सेवन, और एफ इनवर्स ऑफ सेवन क्या होता है, एफ इनवर्स ऑफ सेवन वापस फोर होता है। तो बात वहीं घूम के आ रही है ना, मतलब एफ इनवर्स और एफ एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं, रेसिप्रोकल मतलब इनवर्स होते हैं, रेसिप्रोकल वो वन अपॉन वाला नहीं, इनवर्स वाला, है ना। तो डेफिनेटली एक दूसरे को नलीफाई करते हैं, एक दूसरे का इंपैक्ट कैंसिल कर देते हैं, तो जो बच जाता है वो एक्स बचता है, है ना, बशर्ते आपने उसको बाइजेक्टिव बनाए रखा है, वरना प्रॉब्लम हो जाएगी। आई होप आपको ये दोनों बातें समझ आई, इन चीज़ों के साथ आपको क्लैरिटी डेवलप हो रही है। मतलब वो क्या कहना चाह रहे हैं, the function f is called invertible if inverse of f exist. मतलब कभी भी कोई कहे कि इस फंक्शन, ये फंक्शन जो है वो इन्वर्टिबल है, तो इन्वर्टिबल मतलब कब, जब उस फंक्शन का इन्वर्स एग्जिस्ट करता है। ये कुछ दो तीन इंपॉर्टेंट बातें हमने डिस्कस की क्लास, मैं फिर से उन्हें बता देता हूँ कि एक बात तो ये कि किसी फंक्शन का इन्वर्टिबल होने का मतलब है उसका इन्वर्स एग्जिस्ट करता है। दूसरी बात, इन्वर्स होने के लिए यानी इन्वर्टिबल होने के लिए उसका बाइजेक्टिव होना ज़रूरी है। और सबसे ज़रूरी बात स्टूडेंट्स कि f of g of x या जी ऑफ एफ एक्स, अगर एफ ऑफ एक्स का इन्वर्स है जी ऑफ एक्स, तो g of f of x या फिर f of g of x हमेशा एक्स ही जनरेट करेगा। ये अपने एक दूसरे के इंपैक्ट को नलीफाई या कैंसिल कर देते हैं क्योंकि एक दूसरे के इन्वर्स हैं, इन्वर्टिबल हैं, है ना। चलिए, आई होप यहाँ तक आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो रही है कि इन्वर्स फंक्शन एग्जैक्टली कैसे होते हैं, किस मैनर में दिखते हैं, कैसे बिहेव करते हैं। अगर ये समझ आ रहा है स्टूडेंट्स तो थोड़ा आगे बढ़ के कुछ और चीज़ें डिस्कस करते हैं, थोड़ी और अंडरस्टैंडिंग डेवलप करते हैं इसी कंसेप्ट की। तो ध्यान से सुनिए, इनवर्स फंक्शन निकाला कैसे जाता है, एक स्टेप बाय स्टेप स्टैंडर्ड सी प्रोसेस है, बस हम वो फॉलो करेंगे और निकालेंगे, है ना। मैं पहले एक साधारण से एग्जांपल से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ क्लास, ध्यान से सोचिएगा। जैसे अभी हमने एक एग्जाम्पल लिया था, हमारे पास एक फंक्शन था एफ ऑफ एक्स जिसको हमने लिखा था एक्स प्लस थ्री, है ना। आप पहले तो एफ ऑफ एक्स को वाई लिख लीजिए स्टूडेंट्स, आप क्या लिखेंगे इसे y is equals to x plus three. फिर आप क्या करेंगे स्टूडेंट्स, अभी जो आपका y है वो x की टर्म्स में एक्सप्रेस्ड है। x की टर्म्स में एक्सप्रेस्ड होने का मतलब ये हो रहा है स्टूडेंट्स कि यहाँ पर ये जो x है ये हमारा इंडिपेंडेंट वेरिएबल है स्टूडेंट्स, है ना। अभी आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल कौन है, ऑब्वियसली x। आई होप मैं आपको मेरी बातों से कंफ्यूज नहीं कर रहा हूँ। और जो डिपेंडेंट वेरिएबल है वो कौन है, y। तो y यहाँ पर डिपेंडेंट वेरिएबल है। वेरिएबल दोनों है स्टूडेंट्स, y और x दोनों, लेकिन x आत्मनिर्भर है, मतलब x जो है स्वतंत्र है। स्वतंत्र होने का मतलब है x कुछ भी ले सकता है, ऑब्वियसली डोमेन में से ही अपनी वैल्यू उठाएगा और उस वैल्यू के अकॉर्डिंग y निकलेगा, y जनरेट होगा, y is an output create होगा। तो y को हम क्या कहेंगे, डिपेंडेंट वेरिएबल। आई होप आपको ये बात समझ आ रही है। लेकिन मैं कहानी को स्वैप कर दूं, कहानी को रिवर्स कर दूं, कहानी को रिवर्स कैसे कर दूं, मैं x जो है अभी y जो है वो x की टर्म्स में एक्सप्रेस्ड है, मैं कर दूं अगर कि y को x की टर्म्स में एक्सप्रेस, तो कहानी कैसे हो जाएगी स्टूडेंट्स। बस एक छोटा सा चेंज, अगर मैं लिखना चाहूँ तो मैं यहाँ से लिख सकता हूँ क्या कि x is equal to, मैं थ्री को उधर लिख के गया y माइनस थ्री। देखो अभी तो हमने बहुत ईजिली कर दिया, अभी तो आपको बहुत आसानी से दिख गया, लेकिन ऐसा हर बार इतनी इजीली नहीं कर पाओगे, इसलिए इन्वर्स निकालने की प्रोसेस थोड़ी ट्रिकी है, थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है। ऑल्दो निकल जाएगा, बहुत डिफिकल्ट नहीं होगा। अगर इन्वर्स एग्जिस्ट करता है तो कुछ ना कुछ तरीकों से निकल जाएगा, हम सीखेंगे एग्जाम्पल्स के थ्रू, बट फिलहाल आई होप ये एग्जाम्पल आपको समझ आ रहा है। इसी बात को अगर मैं लिखना चाहूँ अगले स्टेप में, तो अब नेक्स्ट स्टेप क्या होती है इन्वर्स में, आप क्या करते हैं, आप जो भी वाई होता है उसको एक्स से और जो भी एक्स होता है उसको एफ इनवर्स एक्स से रिप्लेस करते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप क्या होती है स्टूडेंट्स, वाई को आप एक्स से रिप्लेस करिए तो हो जाएगा एक्स माइनस थ्री, और सर x को एफ इनवर्स एक्स से रिप्लेस कर दीजिए तो ये हो जाएगा एफ इनवर्स ऑफ एक्स। तो ये जो है आपका x माइनस थ्री, ये x प्लस थ्री का इनवर्स फंक्शन है, मतलब अब जो है ये आपका इनवर्स फंक्शन है। This this expression is called inverse of a function. I hope आपको समझ आ रहा है, ये आपका हुआ इनवर्स फंक्शन है ना, inverse function of f of x. बस दो तीन चीज़ें स्टूडेंट्स। पहली स्टेप क्या थी हमने देखी, पहली स्टेप हमारे पास थी कि हमारे पास जो y जो था वो x की टर्म्स में एक्सप्रेस था, उससे हमने क्या निकाला स्टूडेंट्स, हमने x को y की टर्म्स में एक्सप्रेस किया। और थर्ड स्टेप x की जगह f इनवर्स x और y की जगह x से रिप्लेस किया। ये तीन स्टेप्स का एक गेम है और इन तीन स्टेप्स में आप इनवर्स निकाल लेंगे। सुनने में लग रहा है तीन स्टेप्स, बट कहानी बहुत ट्रिकी हो जाती है क्योंकि इतना आसान नहीं होता है चीज़ों को स्प्लिट करना है। तो बहुत साधारण सा मैंने एग्जांपल लेके आपको बताया, आपको इन्वर्स की प्रोसेस समझाने की कोशिश की, आप समझिएगा, है ना। उसमें भी लिखा है स्टूडेंट सुनिए, how to find f inverse. किसी भी फंक्शन का इन्वर्स निकालने के लिए क्या करना है, solve the equation y is equals to f x for x in terms of y. मतलब अभी जो y को लिख रखा है हमने x की टर्म्स में, अब आप लिखिए x को इन टर्म्स ऑफ वाई, मतलब डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल को इंटरचेंज कर लीजिए, है ना। इंटरचेंज मतलब अब यहाँ पे कौन डिपेंडेंट है स्टूडेंट्स, याद करो यहाँ पे y जो है वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है ना, और जो x था वो डिपेंडेंट वेरिएबल है। आई होप आपको ये टर्मिनोलॉजी समझ आ रही है। तो उल्टा कर दीजिए पहली चीज़। दूसरी चीज़ फिर क्या करिए आप, इंटरचेंज कर दो x और y को, मतलब x को जितने भी आप जो y लिखे हैं उनको x से रिप्लेस कर दो, और जहाँ भी y दिख रहा है उसको फिर क्या कर दो, f इनवर्स x से रिप्लेस कर दो। आई होप हमने भी यही किया था। जैसे कि जैसे कि वो एक एग्जाम्पल ले रहा है y is equals to x by two plus one, है ना। इसकी एग्जाम्पल को समझ लेते हैं स्टूडेंट्स, ध्यान से सुनिएगा। जैसे y is equals to one by two times x plus one, है ना। इसी प्रोसेस को एक बार और जल्दी से फॉलो करते हैं ताकि इन्वर्स की अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो और हम आगे बढ़ें कुछ अच्छे क्वेश्चंस की तरफ, है ना। आई होप ये करने में आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा कि सर कितने अच्छे क्वेश्चन है, कितने आसान क्वेश्चन है, सब कुछ समझ आ रहा है। फिर अब एकदम से कमेंट हो जाएगा कि नहीं सर बहुत डिफिकल्ट सी चीज़ें पढ़ा दी आपने, तो तो डिफिकल्ट तो हम पढ़ेंगे जनाब, हमें कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करनी है और चैलेंजिंग क्वेश्चन के बिना बात नहीं बनेगी। ये तो बोर्ड में ना आए इतने आसान क्वेश्चन है, बस कंसेप्ट समझाने के लिए मैं कह दे रहा हूँ कि देखो ये स्टेप होती है।
बट जेईई मेंस और एडवांस के लिए हमें अच्छे क्वेश्चंस करने पड़ेंगे और हम यही तो कर रहे हैं। हम बेस पढ़ते हैं, हम थ्योरी पढ़ते हैं, फिर थोड़ा मॉडरेट जाते हैं, फिर थोड़ा और टफ जाते हैं, फिर ग्रेजुअली हम मेंस और एडवांस को टच करते हैं और करना पड़ेगा, उस लेवल पे आना पड़ेगा, वरना बात नहीं बनेगी, है ना। इन्हीं लेक्चर्स में आएंगे, DPPs में भी आएंगे और बेशक एमसीक्यू और पीवाईक्यू में तो वही होना है और यहाँ भी हम वही करेंगे, पर ऑब्वियसली यहाँ पे हम ग्रेजुअल करेंगे वो ट्रांसफॉर्मेशन, ताकि आपको एकदम से बहुत बड़ा सा पहाड़ मैं आपके सामने लाके खड़ा ना कर दूँ। I know my process, I know my art कि ये चीज़ें कैसे लेकर आनी है, so don't worry about it, but have patience. Sometimes it may happen, जो हमने डिस्कस किया स्टूडेंट्स की कभी कभी किसी क्वेश्चन में कुछ ऐसे कंसेप्ट यूज हो रहे होंगे जो शायद अभी हमने नहीं पढ़े क्योंकि हम इनिशियल स्टेज पे हैं, तो आपका पहला चैप्टर है, तो डेफिनेटली वहाँ मैं इंश्योर करूँगा कि वो कंसेप्ट बताऊँ। बट ऑब्वियसली अगर उन कंसेप्ट को अभी आप उतना डिटेल में नहीं भी समझ पा रहे हो उनसे, क्योंकि आप अनअवेयर हो, आप थोड़े से अनभिज्ञ हो, तो आप बेशक उस कंसेप्ट को छोड़कर जितना पार्ट समझ में आना चाहिए वो अच्छे से समझिए और पेशेंस के साथ पढ़ते रहिए स्टूडेंट्स को। चीज़ें डेफिनेटली नहीं समझ आएंगी क्योंकि अभी हमने सब कुछ नहीं पढ़ा है, but believe me after after spending some amount of time here आप रियलाइज करोगे कि आपको सब कुछ बहुत ईजिली, बहुत स्मूथली समझ आ रहा है। जो चीज़ शायद अभी समझाने में मुझे बहुत वक्त लग रहा है क्योंकि आपको बहुत सारी चीज़ें नहीं पता है, वो चीज़ें हम बहुत ईजिली कर रहे होंगे थोड़े टाइम के बाद। तो अभी हम वो बिल्ड कर रहे हैं, एक बार वो बिल्ड होने दीजिए, फिर स्पीड हम पकड़ेंगे और फिर चीज़ें बहुत ईजिली समझ आएंगी। I hope you are getting my point, है ना। चलिए, तो y अगर one upon two times x plus one लिखा हुआ है तो सबसे पहली कहानी सर वन को इधर लेके आते हैं, तो one upon two times x is equals to y minus one, है ना। इस वन अपॉन टू को उधर लेके गए तो x जो हो जा रहा है वो हो जा रहा है two y minus one. Sir अगली स्टेप होती है x को y से और y को x से रिप्लेस करिए, तो नेक्स्ट स्टेप में क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, x को y से रिप्लेस किया तो हो जा रहा है y, और y को x से रिप्लेस किया तो हो जाएगा two x minus one. I hope आपको ये बात समझ आ रही है। ये क्या कह रहा है स्टूडेंट्स, आप x को y से और y को x से रिप्लेस करिए, है ना, ये आपकी स्टेप है। अब आप छोटा सा काम और करिए कि y की जगह f इनवर्स x लिख दीजिए, तो आपका फंक्शन फाइनली इनवर्स बन जाएगा। लेकिन ये सब कहानियों की एक बात बहुत ज़रूरी है स्टूडेंट्स कि आपको ये निकालना ज़रूरी है कि आप पहले ये इंश्योर कर लें कि एक बाइजेक्टिव फंक्शन है, मतलब ये वन वन ऑन टू है, है ना। ये बहुत ज़रूरी बात है कि इंश्योर करना कि एक बाइजेक्टिव फंक्शन है। तो इस तरीके से अब हमेशा क्या निकालेंगे students, inverse of a function. I hope process आसान है, ज़्यादा टफ नहीं है, है ना। अच्छे क्वेश्चंस हम ट्राई करेंगे अब स्टूडेंट्स। आई होप प्रोसेस आपको क्लियर हो रही है। तो सिमिलरली जब y हमने निकाला तो पहली स्टेप x और y, x की टर्म्स में y को एक्सप्रेस किया और फाइनली आई होप मैंने ये सही लिखा है, अ, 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 जब आपने टू से मल्टीप्लाई किया, I am really sorry, मुझे अब भी जस्ट रियलाइज़ हुआ कि यहाँ पे टू मल्टीप्लाई होगा, I didn't do it, मतलब it just you know slipped out of my mind. तो ये टू मल्टीप्लाई होगा वन से भी, तो ये हो जाएगा माइनस टू, है ना, टू कॉमन भी ले सकते हो, तो ये हो जाएगा कुछ ऐसा सा। आई होप अभी ये चीज़ें सही हैं, बिल्कुल सही है, है ना। तो ये चीज़ें कुछ ऐसी सी होंगी। चलिए थोड़ा और आगे बढ़ेंगे स्टूडेंट्स, कुछ और चीज़ें डिस्कस करेंगे। आई होप आपको इनवर्स की प्रोसेस समझ आई कि एफ ऑफ एक्स का जो इनवर्स है वो क्या होगा, एफ इनवर्स एक्स हम लिखेंगे टू एक्स प्लस टू। चलिए अब थोड़ा आगे बढ़ेंगे, कुछ और चीज़ें डिस्कस करेंगे बहुत अच्छे से। अब हम समझना शुरू करेंगे इस पर्टिकुलर लेक्चर को, एफ इनवर्स एक्स को, है ना। ध्यान से सुनिएगा स्टूडेंट्स, अच्छा पार्ट है, बहुत ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन क्या दे रहा है वो सुनिएगा।
How to draw graph of f inverse of x, कि एफ इनवर्स एक्स का अगर कभी ग्राफ ड्रॉ करना है तो कैसे ड्रॉ करेंगे, बहुत आसान सी प्रोसेस है। जब याद करो मैं बताना चाह रहा था कि साइन एक्स का जब हम बना रहे थे साइन इनवर्स एक्स तो ग्राफ कैसे बना रहे थे, तब मैंने कहा भी था कि मैं एक आइडिया डेवलप करवाऊंगा आपको कि ग्राफ कैसे इजीली डेवलप कर सकते हैं किसी भी फंक्शन के इनवर्स का, वही हम सीखने वाले हैं। बस कुछ मत करो क्लास, जो लाइन है आपकी y is equals to x, इसके रिस्पेक्ट में उस ग्राफ को रिफ्लेक्ट कर दो, उस फंक्शन के ग्राफ को, वो बन जाएगा उसका इनवर्स। यानी कि मान लो, यानी कि मान लो मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूँ, है ना, एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि आ, हमारे पास एक फंक्शन है, है ना, एक फंक्शन है let's say f of x. हम ये एग्जाम्पल वाली फंक्शन ले लेते हैं ताकि आपकी क्लैरिटी क्लियर हो। ये फंक्शन है x square plus one for all x greater than equal to zero, है ना। फंक्शन क्या है students, f of x is equal to x square plus one for all x which are greater than equal to zero. Sir ठीक है, मतलब इससे पता है उसने क्या इंश्योर कर दिया, इससे उसने इंश्योर कर दिया कि ये बाइजेक्टिव है। बाइजेक्टिव क्यों स्टूडेंट सोचो, क्योंकि अगर ये मैनी टू वन हो जाता, मतलब अगर आपने वैल्यूज एक्स की नेगेटिव भी रख ली होती तो जो माइनस वन पे भी जो आ रहा होता वही प्लस वन पे आ रहा होता, क्योंकि माइनस वन का स्क्वायर और प्लस वन का स्क्वायर सेम होता है, तो सेम वैल्यू जनरेट कर रहा होता है और ये मैनी टू वन बन रहा होता, और उस चक्कर में इसका इन्वर्स बन जाता है वन टू मैनी, और वन टू मैनी एक फंक्शन नहीं होता है। तो इसीलिए उसने इस बात को तो पहले खत्म कर दिया कि एक्स की वैल्यू जीरो या जीरो से बड़ी रखिए, और ऑब्वियसली ये वन वन होगा क्योंकि अब जब सब पॉजिटिव वैल्यूज़ ही हैं तो अब बात वही बनने वाली है, और इसका कोडोमेन रेंज के इक्वल होगा क्योंकि अब एक्स की जो भी वैल्यूज़ आप रखोगे वो पॉजिटिव वैल्यूज़ हैं और अब सारी रियल वैल्यूज़ जनरेट कर पाओगे, उसकी रेंज भी रिस्ट्रिक्टेड होगी। बाइजेक्टिव इसका होना तय है क्योंकि इसका इन्वर्स आप निकाल पा रहे हो, है ना। तो अगर मैं यहाँ से आगे बढ़ रहा हूँ, उसने रेंज को ऐसे कस्टमाइज़ किया होगा कि कोडोमेन और रेंज इक्वल आ जाए, है ना। इसकी रेंज होगी वन से इन्फिनिटी, इसकी मिनिमम वैल्यू वन होगी क्योंकि जीरो पे जीरो होगा तो जीरो प्लस वन वन, और वन से हमेशा भी उठेगा, ये बड़ा ही होगा क्योंकि एक्स स्क्वायर है। तो इसकी रेंज अगर वो डिफाइन करना चाहता या इस क्वेश्चन में अगर आपको लिख के देता एक्स्ट्रा तो वो ऐसे डिफाइन करता, एफ जो है, एफ जो है वो आर, एफ जो है स्टूडेंट्स वो सारे ज़ीरो से बड़ी वैल्यूज से, मतलब ज़ीरो से बड़ी वैल्यूज से कहाँ तक डिफाइंड है, वो वन से बड़ी वैल्यूज़ तक डिफाइंड है। मतलब इसको वो ऐसे डिफाइन करके दे देता तो और क्लैरिटी होती कि हाँ अब ये डेफिनेटली वन वन ऑन टू है, यानी ये एक सर्जेक्टिव एंड इंजेक्टिव यानी बाइजेक्टिव फंक्शन है। अब मुझे अगर इस फंक्शन के इनवर्स को ड्रॉप करना है, मैं ग्राफ डेफिनेटली ड्रॉ करूंगा, बट पहले बस मैं ऐसे इनवर्स बना ले रहा हूं कि इनवर्स कैसे बनेगा, है ना। हम ग्राफ के बारे में बात करेंगे स्टूडेंट्स, घबराना मत, बहुत डिटेल में बात करेंगे कि इस फंक्शन का, इस एक्सप्रेशन का ग्राफ कैसे बनता है, कैसे होती हैं चीज़ें। बट फिलहाल के लिए बस ऐसा समझ लो कि मुझे जितना याद आ रहा है वो याद आ रहा है सर कि एक क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन का हमने जो ग्राफ सीखा है सर वो कुछ ऐसा बनता है, क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन का ग्राफ कुछ ऐसा सा बनता है। और ये ऐसा इसलिए बन रहा होगा सर क्योंकि पहली बात तो ये एक पैराबोला होता है, ये कर्वेचर, और ये अपवर्ड फेसिंग पैराबोला होगा क्योंकि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन यानी ग्रेटर देन जीरो है, मतलब अपवर्ड फेसिंग पैराबोला, और इसकी मिनिमम वैल्यू होगी वन, वो भी क्या होगी जीरो पर। तो जैसे ही एक्स की वैल्यू जीरो होगी इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी स्टूडेंट्स वन। क्या आपको ये बात समझ आ रही है? मतलब जीरो कॉमा वन इसका मिनिमम होगा, मतलब ये कुछ ऐसा और ऐसा जा रहा होगा। But do you realise sir x हमेशा ग्रेटर देन जीरो है, मतलब जो इसका ग्राफ बनेगा वो सिर्फ इतना बनेगा, मतलब ये एक्स की पॉजिटिव साइड पर ही लाई करेगा, नेगेटिव साइड पे होगी नहीं ना, क्योंकि आप एक्स की नेगेटिव वैल्यू रख ही नहीं पा रहे हो। और समझो प्रॉब्लम स्टूडेंट्स, अगर आप एक्स की नेगेटिव वैल्यू रख पा रहे होते तो फिर एक ऐसा फंक्शन बन जाता, फिर ये एक मैनी टू वन फंक्शन बन जाता, एक्स की सिंगल वैल्यू के लिए वाई की सेम वैल्यू जनरेट हो रही होती। तो पहले तो उसने इसका ग्राफ कुछ ऐसा बनवाया। आपको ये बात समझ आ रही है स्टूडेंट्स? आई होप ये कहानी आपको क्लियर हो रही है कि ये आपके फंक्शन का ग्राफ बनेगा। ऑल्दो अगर ये वाला पार्ट नहीं भी समझ आ रहा है तो चिंता मत करना, जब मैं क्वाड्रेटिक इक्वेशंस पढ़ाऊंगा इसी के जस्ट बाद जो चैप्टर हम पढ़ेंगे या जो कंसेप्ट हम पढ़ेंगे वो होगा ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ ग्राफ्स, तब वहाँ डिटेल में पढ़ाऊंगा कि हम कैसे इसको प्लॉट करते हैं। बट फिलहाल बस एक छोटा सा नोशन आपको देना चाह रहा हूँ स्टूडेंट्स कि एक्स स्क्वायर प्लस वन कुछ ऐसा सा बनेगा फॉर दिस डोमेन, है ना। इसकी मिनिमम वैल्यू होगी वन और ये वन से हमेशा ऊपर जाएगा और ये एक्स की पॉजिटिव साइड पर जीरो या जीरो से बड़ी वैल्यूज़ के लिए ही डिफाइंड होगा, है ना। अब वो हमसे क्या कह रहा है, इसके इनवर्स के ग्राफ को कैसे प्लॉट करते हैं, बात करेंगे सर उस बारे में, पर पहले मैं चाह रहा हूँ इसका इनवर्स डिफाइन करना, है ना। तो फंक्शन क्या दिया हुआ है सर, फंक्शन दिया हुआ है y is equal to x square plus one. आपका जो फंक्शन दिया है वो है y is equal to x square plus one, है ना। अब अगर मैं इस फंक्शन को डिफाइन करना चाहता हूँ इसका इनवर्स, तो मैं क्या करूँगा, x को y के टर्म्स में एक्सप्रेस करूँगा, तो इधर लाया तो ये हो जा रहा है x square is equal to y minus one. तो x क्या हो जा रहा है सर, x हो जा रहा है plus minus under root of y minus one, है ना। अगर आप अंडर रूट लेंगे तो वो हो जाएगा under root of y minus one, और आप लगाते हो प्लस माइनस, लेकिन जैसे ही प्लस माइनस लगाऊंगा तो फिर प्रॉब्लम हो गई, ये वन टू मैनी हो जाएगा, तो मैं सिर्फ प्लस वाली वैल्यू लूँगा, क्योंकि हमारे पास पता है हमारे पास जो रेंज है वो सिर्फ पॉजिटिव वैल्यूज़ ही हैं, नेगेटिव वैल्यूज़ नहीं है, है ना। हमने जब रेंज देखी थी स्टूडेंट्स, इसको मैंने रेंज को डिफाइन करने की कोशिश की थी, तो इसका जो को डोमेन था और जो रेंज था, क्योंकि ये ऑन टू होगा तो रेंज और को डोमेन सेम होगी, तो वन से इन्फिनिटी है, मतलब वाई की जो वैल्यूज़ है वो नेगेटिव नहीं होंगी। आपको समझ आ रहा है स्टूडेंट्स, क्योंकि एक्स की वैल्यूज़ भी पॉजिटिव है। तो उस बेसिस पर मैं आपको कंक्लूड करना चाहूँ तो एक्स की पॉजिटिव वैल्यूज़ जनरेट करने के लिए मुझे इंश्योर करना पड़ेगा कि यहाँ से भी पॉजिटिव वैल्यूज़ आए। मतलब अगर आप चाहते हो कि यहाँ पे प्लस माइनस लगाऊँ, क्योंकि अंडर रूट लिया है, मतलब दोनों तरफ अंडर रूट लेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, तो ऐसा नहीं करेंगे आप, है ना, प्लस माइनस आप नहीं लगाएंगे। आई होप ये बात आपको समझ आ रही है। तो ये इसका इन्वर्स है, लेकिन इन्वर्स में सर थोड़ा सा चेंज होता है। कैसा चेंज, कि आप y और x को थोड़ा इंटरचेंज कर देते हो, तो आप क्या करते हो, x को y से और y को x से रिप्लेस करते हो, है ना, आप कुछ ऐसा सा कर देते हो। तो जैसे ही आप ऐसा करते हो तो सर आपको क्या दिखता है, ध्यान से सोचिए सर, वो कुछ ऐसा दिखेगा। सर क्या दिखेगा, x की जगह y रख देंगे, y की जगह x रख देंगे, तो x y is equal to under root x minus one, और फाइनली अब y को f इनवर्स x से रिप्लेस करते हो, तो आप फाइनली लिखते हो f इनवर्स x, जो कि बनेगा under root x minus one. Sir basically आपको इसका ग्राफ प्लॉट करना है, आपको इसका ग्राफ प्लॉट करना है। तो मैं कह रहा हूँ कि इतना निकाले बिना भी डायरेक्टली आप यहीं से इसका आंसर निकाल सकते थे। प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा स्टूडेंट्स, इसको कैसे डायरेक्टली प्लॉट कर सकते थे। पहले तो एक straight line y is equals to x क्या होती है, याद करो स्टूडेंट्स, हमने एक आइडेंटिकल फंक्शन पढ़ा था, तो मैंने बोला था f of x is equals to x, है ना।
Y is equals to x, ये हमारा एक आइडेंटिकल फंक्शन होता है। आइडेंटिकल क्या होता है सर? क्योंकि जो आप x की वैल्यू रखोगे वही y की वैल्यू आएगी। तो ये आइडेंटिकल फंक्शन की लाइन कैसे बनेगी? One comma one, two comma two, three comma three, four comma four, और सिमिलरली ऐसी कहानी चलती चली जाएगी, जीरो पॉइंट वन पे zero point one, zero point two पे जीरो पॉइंट टू, और ये कुछ ऐसा सा चलता चला जाएगा। नॉट एग्जैक्टली लाइक दिस, मतलब ये ग्राफ का इसके साथ क्या रिलेशन होगा वो मैं प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहा हूँ, बट चीज़ें कुछ ऐसी चल रही होंगी, है ना। तो जब इसका आप इसके रिस्पेक्ट में मिरर इमेज लोगे, जब इसके रिस्पेक्ट में मिरर इमेज लोगे तो कहना है वो मिरर इमेज कुछ ऐसी सी बन जाएगी स्टूडेंट्स, वो मिरर इमेज कुछ ऐसी सी बन जाएगी। क्या आपको ये बात समझ आ रही है? आई होप आपको दिख रहा है। आप क्या करने वाले हो, आप इस लाइन को, ये जो लाइन है आपकी, इस लाइन को एज अ मिरर ट्रीट करवा रहे हो, है ना। ये जो लाइन है y is equals to x, ये line as a mirror behave कर रही है। ये लाइन जब एज अ मिरर बिहेव करेगी, एज अ मिरर बिहेव करेगी, तो मैं कहना चाह रहा हूँ जो आपका कर्व है, जो आपका कर्व है एक्स स्क्वायर प्लस वन, बस उस कर्व की मिरर इमेज बना लो। किसके रिस्पेक्ट में? Y is equals to x के रिस्पेक्ट में। मतलब अगर ये line as a mirror behave करे तो जो कर्व बनेगा, जो नया कर्व होगा, वो कर्व कुछ नहीं होगा सर, वो कर्व होगा एफ इनवर्स एक्स का ग्राफ। एफ इनवर्स एक्स मतलब कौन सा फंक्शन स्टूडेंट्स याद करो, under root x minus one, है ना, याद आया। और अगर ऐसे नहीं क्लिक हो रहा है तो आप थोड़ा सा यहीं से दिमाग लगा के सोचो स्टूडेंट्स कि under root x minus one का ग्राफ कैसे बनेगा, सोच के देखो। मैं मिनिमम वैल्यू क्या सोचूंगा सर, एक्स की मिनिमम वैल्यू क्या रखता हूँ, एक्स की मिनिमम वैल्यू वन होगी, क्योंकि वन से छोटा रखा तो एक्स माइनस वन क्या हो जाएगा, नेगेटिव। आई होप आप सोच पा रहे हो। तो मिनिमम वैल्यू होगी वन और वन पे क्या होगा, जीरो, तो ये कुछ ऐसा होगा। और obviously x minus one under root के अंदर है तो हमेशा पॉजिटिव ही होगा, तो इसका कर्वेचर कुछ ऐसा सा चला जाएगा। अभी थोड़ी सी कंफ्यूजन हो रही होगी स्टूडेंट्स की ग्राफ कैसे बन रहा है, बट डोंट वरी, जैसे हम क्वाड्रेटिक पर डेवलप कर लेंगे ना सेंस, जब हम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पैराबोला पढ़ रहे होंगे तब आपको ये और इजीली समझ आएगा कि ये ग्राफ ऐसा क्यों बन रहा है। बस दो बातें अभी समझ के देखो, बस छोटी सी दो बातें कि x की जो मिनिमम वैल्यू वो मैं वन रखूंगा, क्योंकि वन से छोटी कोई भी वैल्यू ट्राई की, जैसे मान लो जीरो ट्राई किया तो जीरो माइनस वन नेगेटिव, और नेगेटिव वैल्यू का अंडर रूट रियल नंबर्स नहीं होते तो वो हम नहीं रखेंगे, तो हम हमेशा वन या वन से बड़ी वैल्यू रखेंगे। दूसरी बात, चूंकि अंडर रूट के अंदर एक वैल्यू है तो अंडर रूट हमेशा एक पॉजिटिव वैल्यू जनरेट करता है, तो हमेशा एक्स एक्सिस के ऊपर यानी वाई एक्सिस की पॉजिटिव साइड पर ही होगा। यानी आपका एफ इनवर्स एक्स का ग्राफ है जो I hope you are realising clearly इससे मैच हो रहा है। मतलब वो आपसे क्या कहना चाह रहा है, वो एक आसान सी, साधारण सी, सिंपल सी बात कहना चाह रहा है कि किसी भी फंक्शन के इनवर्स का अगर आपको ग्राफ ड्रॉप करना है, जैसे मैं एक सिंपल सा स्टैंडर्ड फंक्शन याद दिलाता हूँ स्टूडेंट्स, याद करो हमने सीखा है कॉस एक्स, याद आया स्टूडेंट्स कॉस एक्स, याद करो स्टूडेंट्स कॉस एक्स के ग्राफ को मैं प्लॉट करके समझाने की कोशिश करता हूँ कि कॉस एक्स में हमने चीज़ें देखी थी होते हुए। याद करो कॉस एक्स को हम रिस्ट्रिक्ट कर देते कहाँ से कहाँ तक सर, हम रिस्ट्रिक्ट करते थे जीरो से पाई तक। याद करो सर जीरो पे वो कुछ ऐसा सा हो रहा होता था, है ना, और फिर कुछ ऐसा सा होके कुछ ऐसा सा जा रहा होता था, तो ये ग्राफ कुछ ऐसा सा बनता था सर। ये होता था ज़ीरो, ये हो जाता था पाई बाई टू और ये हो जाता था क्लियरली पाई। अब अगर मुझे इसका इन्वर्स बनाना है स्टूडेंट्स, अगर मुझे इसका इन्वर्स बनाना है तो याद करो इसके इन्वर्स का ग्राफ हमने प्लॉट करना सीखा था। ऑब्वियसली मैं कॉस एक्स ओवरऑल पूरी डेफिनेशन में नहीं ले रहा हूँ, मैं कॉस एक्स कहाँ से कहाँ तक ले रहा हूँ सर, मैं इसकी डेफिनेशन को रिस्ट्रिक्ट कर रहा हूँ, मैं इसको जीरो से पाई तक ही ले रहा हूँ और इसकी डेफिनेशन माइनस वन से वन तक, वो तो फिक्स्ड है ना।
और ये कौन सा ग्राफ है सर? ये फंक्शन है कॉस एक्स। तो अगर मुझे इसका इन्वर्स बनाना होता था तो मैं इसी में रिस्ट्रिक्ट करता था, क्योंकि वरना बाइजेक्शन अपना खो चुका होगा अगर ऐसा नहीं किया होता तो। तो इसका इन्वर्स कैसे बनता है सर? इसका इन्वर्स बनाने की प्रोसेस बड़ी सिंपल सी है। आप वही सेम कहानी दोहराइए, एक्स और वाई एक्सेस इंटरचेंज कर दीजिए। तो जो कहानी एक्स एक्सेस पे हो रही थी, मतलब जीरो से पाई तक की, आई होप अब आपको वो इन्वर्स फंक्शन के ग्राफ समझ आ रहे होंगे। तो ये हो जाता है जीरो और ये हो जाता है पाई और बीच में आ जाता है पाई बाई टू। वही कहानी सर जो वाई एक्सेस पे हो रही थी माइनस वन से वन, अब वो एक्स एक्सेस पे होगी। हमें पता है सर एक्स की वैल्यू जीरो के लिए कॉस की वैल्यू होती है वन, मतलब कॉस इनवर्स एक्स अब है ना, कॉस इनवर्स वन होता है, कॉस इनवर्स जो वन है वो होता है जीरो, कॉस इनवर्स जीरो होता है पाई बाई टू और कॉस इनवर्स माइनस वन होता है पाई। तो जब आप इसका ग्राफ प्लॉट करेंगे तो वो कुछ ऐसा सा आई बिलीव बनेगा, जो कि मैं शायद सही बना रहा हूँ, है ना। आई होप हमने कुछ गड़बड़ तो नहीं की, बस मुझे कुछ डाउट लग रहा है। बिल्कुल सही, मेरे ख्याल से सही है, क्योंकि कॉस ज़ीरो होता है वन, अगर मैं कॉस के पर्सपेक्टिव से देखूँ कॉस पाई बाई टू होता है ज़ीरो और कॉस पाई होता है माइनस वन, तो बिल्कुल सही इन्वर्स यानी कॉस इन्वर्स वन होगा ज़ीरो, कॉस इन्वर्स ज़ीरो होगा, कॉस इन्वर्स ज़ीरो होगा पाई बाई टू और कॉस इन्वर्स पाई होगा माइनस वन। आई होप ये चीज़ें समझ आ रही है। और अगर आप इस ग्राफ को इस ग्राफ के साथ देखें तो do you realise अगर मैंने y is equals to x हमारा ग्राफ यानी लाइन प्लॉट की होती, याद करो स्टूडेंट्स, अगर आपने y is equals to x line plot की होती, ये आपकी कौन सी लाइन है, ये आपका वही आइडेंटिकल फंक्शन है। अगर ये आइडेंटिकल फंक्शन है तो इसके रिस्पेक्ट में ज़रा इसका कर्वेचर देखो स्टूडेंट्स ध्यान से। कैन आई से कि हाँ सर बिल्कुल एग्जैक्ट मैं मैंने उस स्केलिंग पे नहीं बना पाऊंगा, but I hope you realising अगर ये जो कुछ होता तो ये जो कर्व है, ये जो कर्व है कुछ ऐसा सा, ये जो कर्व है ये इसी के पास you know mirror image बना रहा है। मैं मिरर इमेज प्रॉपर्ली यहाँ नहीं बनाना चाह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे स्केलिंग कुछ और है पाई बाई टू और पाई की और वहाँ कुछ और है, तो यहाँ पे चीज़ें ओवरलैप हो जाएंगी। But I hope you realising अगर इस लाइन के रिस्पेक्ट में अगर इस कर्व की मिरर इमेज ली होती तो ये जो पार्ट है ये यहाँ रिफ्लेक्ट हो जाता है ऐसा और ये पार्ट यहाँ रिफ्लेक्ट हो जाता, मतलब वो कुछ ऐसा सा बन जाता जो हम बनाना चाह रहे हैं। But are you getting my point कि आपको हमेशा किसी भी कर्व का अगर इन्वर्स का ग्राफ ड्रॉ करना है तो सीधा सीधा नोशन, सीधा सीधा आइडिया कि y is equals to x के रिस्पेक्ट में उसकी मिरर इमेज ले लीजिए, आपका ग्राफ ड्रॉ हो जाएगा। आई होप आपको ये बात भी समझ आई। हमने दो बातें बड़ी इंपॉर्टेंट सी पढ़ी या तीन बातें, किसी फंक्शन का इन्वर्स कब एग्जिस्ट करता है बाइजेक्टिव होने पे, f of g of x और g of f of x x के इक्वल होता है अगर एफ ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स इन्वर्टिबल है, एक दूसरे के इन्वर्स फंक्शन है। तीसरी ज़रूरी बात, इन्वर्स कैसे निकाला जाता है, और चौथी ज़रूरी बात कि किसी भी फंक्शन के इन्वर्स का ग्राफ कैसे ड्रॉ करते हैं। अब आते हैं हम एप्लीकेशन पार्ट पे स्टूडेंट्स, और अब हम समझेंगे कि किसी भी फंक्शन के इन्वर्स में उसके बेस्ड क्वेश्चन को कैसे फिगर आउट किया जाता है। तो एक शानदार सा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, इसे ट्राई करेंगे, बट जैसी हमारी प्रोसेस है पहले आप खुद से ट्राई करेंगे और फिर हम इसे साथ में देखेंगे। देखो आपने इस क्वेश्चन का इन्वर्स निकालने की कोशिश की, शानदार सा सीधा सा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स। वो क्या करा है, f R to R defined है। तो पहली बात तो उसने इसके डेफिनेशन में कहा है कि सर इसका डोमेन और कोडोमेन दोनों ही ऑल द रियल नंबर्स है। तो अब जैसे ही कोई are to are कह दे, एक बार वेरीफाई करिएगा स्टूडेंट्स कि क्या है सच में एक बाइजेक्टिव फंक्शन है, क्योंकि are to are मतलब पूरे सारे नंबर्स, अब सारे नंबर्स पे आप देख रहे हो तो आई श्योर सर ये वन वन मतलब वन वन समझते हो ना एकदम, या तो स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग या स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग हो पूरे ओवरऑल इसके डोमेन में, मतलब सारी रियल वैल्यूज के लिए।
प्लस आर इसका कोडोमेन, मतलब सर वाई सारी वैल्यूज ऑक्यूपाई कर रहा है, ऐसा तो नहीं हो रहा है कहीं कोई वैल्यू छूट जा रही है या इसके डोमेन की वजह से कुछ रिस्ट्रिक्ट हो जा रहा है या कहीं कोई प्रॉब्लम आ रही हो, तो एक बार ये इंश्योर कर लो सर कि ये बाइजेक्टिव है या नहीं। फिर हम पता करेंगे कि इसका इन्वर्स निकाल सकते हैं। मतलब उसने पहले तो ये पूछा ना कि बताओ ये इन्वर्टिबल भी है या नहीं, और इन्वर्टिबल मतलब उसका इन्वर्स निकाला जा सकता है नहीं। आई होप ये बात आपको याद होगी कि अगर इन्वर्स निकल सकता है तो इन्वर्स हमेशा यूनिक होता है, है ना। अब वो दूसरी बात ये करें अगर इन्वर्टिबल है तो फिर इसका इन्वर्स क्या होगा वो पता करिए। पहले तो देखते हैं इन्वर्टिबल है या नहीं। अब सोचो स्टूडेंट्स, पहली बात तो अगर मैं एफ ऑफ एक्स को आपके सामने डिफाइन करूं तो what is f of x? Sir f of x एक सीधा सीधा सा फंक्शन दिख रहा है मुझे, क्या दिख रहा है sir? F of x is equals to e to the power x plus e to the power minus x divided by I think two. ये सीधा सीधा सा एक फंक्शन है। आई थिंक जैसे ही सर मुझे x e की पावर में दिख रहा है तो मुझे ये तो क्लियर हो रहा है कि x पावर में है या नहीं, एक्सपोनेंशियल फंक्शन की तरह कुछ है, तो सर x की वैल्यू को लेके कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, मतलब x कोई इशू क्रिएट नहीं करेगा। तो f ऑफ x में x की तो आप कोई भी वैल्यू ट्राई करो कोई दिक्कत नहीं है। मतलब अगर मैं डोमेन को लेके बात करूं, I hope you are realising, x कुछ भी रखो क्या मना करेगा वो, बोलो आप माइनस टेन नहीं रख सकते क्या, प्लस टेन नहीं रख सकते, जीरो नहीं रख सकते, क्या नहीं रख सकते, आपको कौन क्या प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, सीधा सीधा सा एक्सपोनेंशियल फंक्शन है। तो मैं कहूँगा कि सर एक्स तो सारी रियल वैल्यूज ले सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, डोमेन को लेकर कोई परेशानी नहीं है सर, डेफिनेशन बिल्कुल सही जा रही है। सर रेंज को लेकर क्या परेशानी होगी, आप सोच के देखो ना, आप x की बड़ी बड़ी वैल्यूज बढ़ाते जाओ तो बड़ी वैल्यूज होती जाएंगी, छोटी करते जाओ तो छोटी होती जाएगी। E to the power x graph कैसा होता है स्टूडेंट्स, याद करो, e to the power x एक कैसा फंक्शन होता है, और सर जब e to the power x एक ऐसा फंक्शन होता है तो सीधे सीधे दिख रहा है मुझे कि e की पावर x और e की power minus x, are you realising e की पावर माइनस x, तो ओवरऑल ये दोनों पॉजिटिव वैल्यूज होंगी। आप फिर से रिपीट करता हूँ स्टूडेंट्स, ध्यान से सुनिएगा, ये थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है। जैसे ही मैं कह रहा हूँ e की पावर x से e to the power minus x तक अगर आप जा रहे हो तो सर प्रॉब्लम कुछ नहीं होने वाली, e to the power x क्या चलेगा ऐसा, e to the power minus x पे भी चीज़ें आ जाएंगी। x की आप नेगेटिव वैल्यूज रखोगे, मतलब x की आप कोई सी भी वैल्यू रखो पॉजिटिव नेगेटिव, वो अपोजिट हो जाएंगी, मतलब नेगेटिव रखोगे तो वो पॉजिटिव की तरह बिहेव करेगा, पॉजिटिव रखोगे तो नेगेटिव की तरह बिहेव करेगा, मतलब वो ग्राफ कुछ ऐसा सा बन जाएगा। पर फर्क कुछ नहीं पड़ने वाला है स्टूडेंट्स, फर्क कुछ नहीं पड़ने वाला है। मतलब पॉइंट ये है कि ई की पावर एक्स हो या ई की पावर माइनस एक्स हो, वो एनी वे पॉजिटिव ही रहेगा। क्या आपको ये बात समझ आ रही है स्टूडेंट्स? मतलब मैं फाइनली आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि अगर चीज़ें हैं, मतलब चीज़ें अगर हैं तो आपको वाई एक्सिस पे चीज़ें पॉजिटिव साइड ही मिलेंगी। मैं एक बार और अच्छे से रिपीट करता हूँ, I am really sorry students, यहाँ पर ये पॉजिटिव साइन के बजाय there is this negative sign है ना, तो एक छोटा सा चेंज और आएगा, एक छोटी सी चीज़ कि हाँ सर अब वाई एक्सिस पे नेगेटिवली भी जाएगा। जब तक वो प्लस था तब तक तो बस positive value positive value add होके कुछ पॉजिटिव क्रिएट कर रही थी, बट अभी आपका को डोमेन का लफड़ा भी रिजॉल्व हो गया है। आप समझो, आप इसको ऐसे लिखो, ई की पावर माइनस एक्स का अगर मैंने रेसिप्रोकल लिया, मतलब इसको ई की पावर माइनस एक्स को वन अपॉन ई की पावर एक्स लिखा, तो ये क्वेश्चन क्या बन जा रहा है वो समझना है स्टूडेंट्स। ये क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग सा बन जा रहा है, ध्यान से समझिएगा। एफ ऑफ एक्स को अगर मैं रीराइट करूं तो एफ ऑफ एक्स को मैं कैसे लिखूंगा सुनिएगा। एफ ऑफ एक्स को मैं लिखूंगा e to the power x तो as it is, e to the power minus x को मैं लिखूंगा one upon e to the power x divided by two.
E to the power x को इधर लेकर जाते हैं तो मैं एफ ऑफ एक्स को क्या लिखूंगा, ध्यान से सुनिएगा, मैं एफ ऑफ एक्स को लिखूंगा, ई टू द पावर इधर लेकर गए तो e to the power two x plus one. I am really sorry, again I have use the positive sign, यहाँ पर वो नेगेटिव साइन है, है ना। तो आप यहाँ पर क्या लगाएंगे, नेगेटिव साइन, ये भी नेगेटिव, अपॉन में two times e to the power x. Do you realise कि सर सीधी सीधी सी बात है। अब देखो हम e to the power x के बारे में क्या जानते हैं, e to the power x as a function हमें पता है कि वो ऐसा होता है, मतलब e to the power x हमेशा एक पॉजिटिव वैल्यू लेता है। मतलब हमने ये सीखा है सर कि e to the power x में अगर आप देखो तो e to the power x का ग्राफ हमेशा एक्स एक्सिस के ऊपर ही रहता है, मतलब वाई एक्सिस की पॉजिटिव साइड पर ही वो एग्जिस्ट करता है। मतलब e to the power x is always greater than zero, है ना, for all the values of x, for all the values of x. I hope you are getting my point. But point ये है सर कि ये है e to the power two x minus one upon two e to the power x. तो आप ध्यान से सोचो स्टूडेंट्स, अब ये नेगेटिव वैल्यूज़ भी लेगा, ये पॉजिटिव वैल्यूज़ भी लेगा, ये सब लेगा, क्योंकि आपने जब माइनस वन सब्ट्रैक्ट किया तो देखो ये वन से नीचे भी जा रहा है, इसकी वैल्यू वन से छोटी भी है, और अगर इसकी वैल्यू वन से छोटी भी है तो ये नेगेटिव भी होगा, ये पॉजिटिव भी होगा, ये सब कुछ होगा। मतलब मेरा ये कहने का मतलब है, जब मैं आपको लिमिट्स का कंसेप्ट बताऊंगा ना, जब हम कैलकुलस में पढ़ रहे होंगे लिमिट्स, कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी, तब और डिटेल में बताऊंगा। बट अभी बस इसको ऐसे समझो कि sir e to the power x जब छोटा होगा ना वन से, जैसे यहाँ पर, तो उस दौरान वन से छोटी वैल्यू से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे और ये तो पॉजिटिव ही है, तो समथिंग नेगेटिव वन पॉजिटिव, तो नेगेटिव वैल्यूज भी मिलेंगे। और जब ये वन से बड़ा होगा तो वन से कुछ बड़ी वैल्यू से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो समथिंग पॉजिटिव वन पॉजिटिव, तो मुझे पॉजिटिव वैल्यूज़ भी मिलेंगे। मतलब मैं जितनी छोटी वैल्यू लेना चाहूँ वो भी मिलेगी और जितनी बड़ी वैल्यू लेना चाहूँ वो भी मिलेगी। मतलब नेगेटिवली भी मुझे बहुत छोटी वैल्यूज़ मिलेंगी, पॉजिटिवली भी। मैं नहीं कह रहा हूँ e to the power x negative होगा, मैं कह रहा हूँ e to the power two x minus one, ये एक्सप्रेशन मुझे नेगेटिवली भी मिलने लगेगा, पॉजिटिवली भी मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि e to the power two x जब आप देखोगे तो इसके बियॉन्ड, इसके पीछे की तरफ वो वन से छोटा होगा तो ये नेगेटिव होगा। E to the power two x one के बियॉन्ड, इस तरफ जीरो के बियॉन्ड वन से बड़ा होगा। तो सर ये न्यूमरेटर नेगेटिव भी होगा, पॉजिटिव होगा। नेगेटिव में जितना छोटा बना सकते हो उतना छोटा भी बनेगा, पॉजिटिव में जितना बड़ा बनाना चाहो उतना बड़ा भी बनेगा। मतलब ये एक्सप्रेशन सर, ये एक्सप्रेशन जैसे जैसे x माइनस इन्फिनिटी की तरफ बढ़ेगा, इसको कहते हैं उसकी तरफ बढ़ना, उसको अप्रोच करना। जब लिमिट्स एज अ कंसेप्ट पढ़ाऊंगा ना तो बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगा, तब उस दौरान sir f of x, f of x minus infinity को अप्रोच करेगा। देखो ना ग्राफ माइनस इन्फिनिटी की तरफ जाएगा, ग्राफ से समझो ये वैल्यू उतनी छोटी होती जाएगी, तो बहुत छोटी वैल्यू को वन में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आप माइनस इन्फिनिटी की तरफ जा रहे हो, राइट। सिमिलरली आप इसको ऐसे भी समझो स्टूडेंट्स की जैसे जैसे x इन्फिनिटी की तरफ बढ़ेगा, देखो हम एक्स एक्सिस पर अगर इन्फिनिटी की तरफ जाएं तो ये वैल्यू बढ़ती चली जा रही है, वैल्यू बहुत बड़ी होती चली जा रही है, वैसे वैसे ये भी वैल्यू बढ़ती चली जाएगी। मतलब एफ ऑफ एक्स इन्फिनिटी की तरफ बढ़ेगा। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हाँ सर एफ ऑफ एक्स की वैल्यू माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी के बीच में है, ये सारी वैल्यूज़ लेगा। मतलब अगर आप सर इसके कोडोमेन को लेके चिंतित थे, इसके कोडोमेन को लेके आप वरिड थे कि आप बोल रहे थे कि सर ये जो कोडोमेन है ये हमारा प्रॉपर रेंज के इक्वल आ भी रहा है या नहीं। मतलब मेरा कंसर्न है सर कि ये प्रॉपर मतलब बाइजेक्टिव फंक्शन बन भी पा रहा है या नहीं, मतलब वन वन ऑन टू बन रहा है या नहीं, है ना। तो हाँ सर ये एक सर्जेक्टिव भी है और इंजेक्टिव तो हम ऑलरेडी प्रूव कर चुके हैं। तो मैं कहूँगा पहली बात तो इन्वर्टेबल है। क्या आपको ये लाइन समझ आई स्टूडेंट्स? बहुत सिंपल सी बात थी स्टूडेंट्स। पहली बात तो ये डोमेन चेक किया तो एक्स की वैल्यूज़ को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं थी, तो क्लियरली या तो एक स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन होता है, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग, है ना, क्योंकि सीधे सीधे वैल्यू सब्ट्रैक्ट हो रही थी। बस एक ही कंसर्न था कि सर क्या इसकी रेंज और कोडोमेन इक्वल थे, तो मैंने कहा सर माइनस इन्फिनिटी तक भी जा रहा हूँ मैं एक्स को लेकर, एफ ऑफ एक्स को लेकर, और जब एक्स बढ़ता चला जा रहा है तो एफ ऑफ एक्स इन्फिनिटी की तरफ भी जा रहा है, तो एक स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन की तरह बिहेव कर रहा है, तो ये एक वन वन ऑन टू फंक्शन है। और अगर ये एक one one on to function है तो इसका इन्वर्स निकाल सकते हैं। अब इसका इन्वर्स निकालने के लिए क्या करेंगे, उस प्रोसेस को समझते हैं स्टूडेंट, ध्यान से सुनिएगा। इन्वर्स निकालने के लिए हमारा जो फंक्शन है स्टूडेंट्स, फंक्शन क्या दिया हुआ है ध्यान से सुनिए, f of x is equals to e to the power x plus, I am really sorry पता नहीं क्यों मैं प्लस लगा रहा हूँ, यहाँ पे होना चाहिए minus, e to the power minus x divided by two. तो ये आपका कुछ ऐसा सा एक्सप्रेशन आपको दिया हुआ है, राइट, ये आपको एफ ऑफ एक्स दिया हुआ है कुछ ऐसा। चलिए अब अगेन मैं इसका इन्वर्स ढूंढना चाहता हूँ, तो सबसे पहले स्टेप एफ ऑफ एक्स को वाई लिख देंगे स्टूडेंट्स। तो यहाँ लिखा वाई और ये कितना हो जा रहा है, ये हो जा रहा है e to the power x, ये हो जा रहा है माइनस, है ना, ये हो जा रहा है minus one upon e to the power x divided by clearly two. E to the power x को मल्टीप्लाई किया तो y is equals to e to the power two x minus one upon two times e to the power x. मैं क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करता हूँ क्लास, तो देखिएगा क्रॉस मल्टीप्लीकेशन से क्या होगा, two e to the power x इधर मल्टीप्लाई किया तो इधर तो देखिएगा e to the power two x minus one, और ये जैसे ही वाई से मल्टीप्लाई होगा तो इस तरफ राइट हैंड साइड पे अगर मैं इसको लिख लूँ तो क्या लिखूंगा students, two times y times e to the power x. मैं e to the power x को भी इधर लाता हूँ तो देखो चीज़ें कैसी दिखेंगी, बहुत शानदार सा इक्वेशन बन रहा है, ध्यान से देखिएगा क्या बन रहा है students, e to the power two x minus two times y, minus लगेगा क्योंकि ये नेगेटिव होगा तो इधर आके माइनस हो जाएगा, two times y to the power y times e to the power x minus one is equals to zero. एक छोटा सा काम करते हैं स्टूडेंट्स, इसे क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट करते हैं। सर क्या बात कर रहे हो, ये कैसे क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट हो जाएगा, आपको कुछ भी दिख रहा है सर, बन सकता है अगर आप ध्यान से देखो तो। आप देखो अगर आप e to the power x को थोड़ी देर के लिए let's say T कह दो, अगर e to the power x को थोड़ी देर के लिए टी कह दो तो ये है ई की पावर एक्स का स्क्वायर, यानी ई की पावर एक्स का स्क्वायर यानी टी का स्क्वायर, तो ये मुझे दिख रहा है टी स्क्वायर, है ना। फिर ये क्या दिख रहा है sir, two y e to the power t, I hope आपको दिख रहा है, मतलब e to the power x यानी टी, तो ये कितना हो जाएगा minus two y times t, है ना। और ये क्या दिख रहा है सर, ये दिख रहा है minus one is equal to zero. Sir मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं टी की वैल्यू निकालूं, क्योंकि टी की वैल्यू आ गई तो e to the power x की वैल्यू हो जाएगी वाई की टर्म्स में। उससे क्या फायदा होगा sir, sir e to the power x को अगर वाई की टर्म्स में एक्सप्रेस कर दिया तो मैं दोनों तरफ लॉग लेकर एक्स को वाई की टर्म्स में एक्सप्रेस कर दूंगा, तो शायद मैं इन्वर्स तक पहुंच जाऊं। तो अप्रोच समझ आ रही है स्टूडेंट्स। यहाँ से टी की वैल्यू निकालते हैं सर, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और यहाँ पे y दिख रहा है तो इस वजह से चीज़ें थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड होंगी, तो मैं श्रीधर आचार्य मेथड यूज़ करूंगा। अब श्रीधर आचार्य मेथड क्या कहती है स्टूडेंट्स, पहले वो समझ लेते हैं। I hope आपको पता है कि जब आपके सामने एक इक्वेशन हो a x square plus b x plus c is equal to zero, अगर एक आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे दी जाए तो इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को श्रीधर आचार्य मेथड कहती है। इसके जो रूट्स होंगे स्टूडेंट्स, एक्स की जो वैल्यू होगी जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी, यानी इसके जो रूट्स होंगे वो दिए जाते हैं श्रीधर आचार्य मेथड से माइनस ऑफ बी यानी एक्स का coefficient plus minus under root over इसी बी का square minus four A C upon two A, है ना। इस पर्टिकुलर कंसेप्ट को हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ते वक्त पढ़ेंगे, है ना। तो इसी बात को अगर मैं यहाँ पर अप्लाई करना चाहूँ तो देखो ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। क्या है sir quadratic equation? T square minus two y t minus one. I hope हमने सही लिखा है, t square minus two y t minus one, बिल्कुल सही है ना। तो इसे मैं लिखूंगा क्या स्टूडेंट्स, यहाँ पर लिखा है t square minus two times y times t, और फिर क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, फिर लिखेंगे minus one is equals to zero. तो ये आपकी क्या आ रही है स्टूडेंट्स, ये आपकी आ रही है आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब अगर मैं इसे सिंप्लीफाई करना चाहूँ तो मैं क्या लिखूंगा, ध्यान से सुनिएगा। मैं लिख रहा हूँ टी की वैल्यू श्रीधर आचार्य मेथड से, तो t will be minus b, तो बी कितना है सर, सर बी है माइनस टू वाई, तो माइनस बी होगा plus two y, minus of minus two y, plus minus plus minus under root over. Sir आपने तो बोला था किसी भी फंक्शन का इन्वर्स होता है तो वो यूनिक होता है, तो ये प्लस माइनस क्यों लगा रहे हो, देखेंगे क्या कर सकते हैं। फिलहाल समझो students, plus minus under root over b square, तो माइनस टू वाई का स्क्वायर क्या हो जाएगा सर, वो हो जाएगा four times y square minus four a c. What is minus, minus तो माइनस रहेगा, फोर फोर रहेगा, ए की वैल्यू वन है क्योंकि ए क्या होगा टी स्क्वायर का कोफिशिएंट और सी क्या होगा माइनस वन, तो माइनस फोर ए सी, तो ए वन है और सी माइनस वन है, तो minus four into minus one है ना, तो हो जाएगा प्लस फोर। आई होप आपको रियलाइज हो रहा है। अपॉन में टू ए, ए की वैल्यू वन है तो ये हो जाएगा two into one that's two. क्या आपको ये समझ आ रहा है स्टूडेंट्स हमने जो लिखा? आई होप यहाँ से अब हम आगे बढ़ सकते हैं। और अगर मैं चीज़ें वर्कआउट करने की कोशिश करूँ तो ध्यान से समझिए स्टूडेंट्स कि वाई की वैल्यू हम क्या लिखेंगे। सर अगर मैं टी की वैल्यू लिखता हूँ वाई की टर्म्स में तो क्या दिख रहा है sir, t is equals to, बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये टू वाई तो एज इट इज स्टूडेंट्स, यहाँ से और यहाँ से फोर कॉमन लिया तो वो बाहर आके अंडर रूट के बाहर आके टू हो जाएगा और अंडर रूट के अंदर बचेगा वाई स्क्वायर प्लस वन, है ना, divided by two. Do you realise ये टू भी कैंसिल हो जाएगा। तो मैं टी को क्या लिख पा रहा हूँ सोच के देखिएगा स्टूडेंट्स, मैं टी को लिख पा रहा हूँ y plus minus under root over y square plus one, क्योंकि डिनोमिनेटर के टू से ये टू और ये टू कैंसिल हो जा रहा है। आई होप आपको ये दिख रहा होगा, यानी ये टू, ये टू और ये टू। मैं क्या कह रहा हूँ स्टूडेंट्स, मैं कह रहा हूँ ये टू, ये टू और ये टू, ये तीनों चीज़ें कैंसिल हो जा रही हैं सीधे सीधे। तो अब आप क्या लिखेंगे, आप लिखेंगे t is equals to, आप लिखेंगे t is equals to क्या sir, y plus minus under root y square plus one, है ना। तो हो जा रहा है t is equals to y plus minus under root over y square plus one. अब सर एक छोटी सी बात अगर आप ध्यान से सोचें तो टी टी नहीं था, टी को याद करो स्टूडेंट्स, टी तो हमने क्या लिया था e to the power x, तो वापस वही वैल्यू रिप्लेस कर देते हैं। तो टी की वैल्यू अगर मैंने रखी e to the power x, तो ये बन जा रहा है e to the power x is equals to y plus minus under root over Y square plus one. Do you realise कि सर एक बात सोचो आप, अब कुछ भी वैल्यू ट्राई करो, y की कोई भी वैल्यू ट्राई करो, प्रॉब्लम समझना sir. E to the power x हमें पता है हमेशा एक पॉजिटिव वैल्यू लेता है। क्यों लेता है सर? क्योंकि अगर आप e to the power x का ग्राफ देखो तो हमेशा एक्स एक्सिस के ऊपर होता है, और अगर वो हमेशा एक्स एक्सिस के ऊपर होता है मतलब e to the power x is always positive. मतलब इस एक्सप्रेशन की अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड देखूँ तो that is always positive. But आप इन जनरल वाई की वैल्यू ट्राई करो सर, वाई की वैल्यू लेट्स से जीरो ट्राई की, समझना वाई की वैल्यू जीरो ट्राई की तो क्या हो जा रहा है, zero plus minus zero plus one, plus लेता तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, zero plus one plus one हो जाता, लेकिन नेगेटिव लेता तो ध्यान से सोचना, zero minus under root one, तो जीरो माइनस वन यानी माइनस वन, क्या e to the power x की वैल्यू कभी नेगेटिव होगी? तो सर अगर ये नेगेटिव साइन लिया होता, अगर ये नेगेटिव साइन लिया होता तो इस एक्सप्रेशन की वैल्यू नेगेटिव हो जाती। तो आपको प्रॉब्लम समझ आ रही है, इस नेगेटिव साइन को नहीं लेंगे हम, सिर्फ पॉजिटिव साइन को लेंगे। आई होप ये पॉइंट आपको क्लियर हो रहा है। तो मैं e to the power x को टेक्निकली अब क्या लिखूंगा, प्रॉपरली जब मैं e to the power x को लिखना चाहूँगा तो मैं लिखूंगा e to the power x is equals to, क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, ये था y plus under root over y square plus one, तो हमने लिखा y plus under root over y square plus one. Sir मुझे तो x को y की टर्म्स में एक्सप्रेस करना है, e to the power x को नहीं। तो एक काम करते हैं सर, लॉग ले लेते हैं बेस ई पर दोनों तरफ। तो जैसे ही आपने लिया लॉग बेस ई पर दोनों तरफ, तो I think आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी, क्योंकि अब मैं काफ़ी हद तक क्लोज हूँ इसके इन्वर्स को डिफाइन करने को लेकर, जो कि कितना हो रहा है log of y plus under root over y square plus one है। वो भी आपको रिजॉल्व होता दिख रहा है। सर एक छोटा सा काम करिए, इस एक्स को फ्रंट में ले आइए, तो log e base e one होता है। तो मैं फाइनली जो लिखूंगा वो क्या लिखूंगा स्टूडेंट्स, ध्यान से सुनिएगा। सर इस तरफ आ जाएगा एक्स, क्योंकि log e base e one होता है, और इस तरफ क्या लिखा होगा सर, इस तरफ लिखा होगा log at base e of of y plus under root over y square plus one. Sir ये फाइनली आप डिफाइन कर रहे हो। सर अब एक छोटी ही चीज़ हमने सीखी है, आखिरी स्टेप क्या होती है सर? सर x और y को आपस में इंटरचेंज कर देते हैं, मतलब x को y से और y को x से रिप्लेस करते हैं। तो अगर ऐसा सोचा तो क्या हो जाएगा सर, x को y से रिप्लेस किया और y के बजाय मैं सीधे f इनवर्स x लिख देता हूँ स्टूडेंट्स, तो y के बजाय उसको मैं सीधे लिख दूंगा f इनवर्स ऑफ x, है ना। ये किसके इक्वल होगा, अब इस तरफ जितने भी y दिख रहे हैं, इस तरफ जितने भी y दिख रहे हैं स्टूडेंट्स, उनको मैं x से रिप्लेस करूंगा, तो कितना हो जाएगा x plus under root over x square plus one, है ना। लॉग के अंदर ऑब्वियसली, तो लॉग के अंदर जब लेंगे तो कितना हो जाएगा लॉग एट बेस ई, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा x plus under root over x square plus one. तो ये स्टूडेंट्स क्या होगा, ये आपका होगा एफ इनवर्स ऑफ एक्स, जो आपका एफ ऑफ एक्स था। बाय the way मैं एफ ऑफ एक्स पे लिख देता हूँ अगर आपको याद आ रहा हो। तो एफ ऑफ एक्स क्या था sir, e to the power x minus e to the power minus x divided by two. तो did you realise कि जब ई पिक्चर में आएगा तो इनवर्स में लॉग का आना तो तय है ना, क्योंकि इनवर्स तक वैसे ही पहुंचा जाएगा। सो this expression जो न्यूमरेटर में आपके सामने लिखा हुआ है, ये जो एक्सप्रेशन है सर, ये एक्सप्रेशन होगा इस फंक्शन का इनवर्स।
पहली बात तो इन्वर्टेबल था क्योंकि ये बाइजेक्टिव था, यानी one one and onto था। दूसरी बात ये डेफिनेटली इसका इन्वर्स निकाल सकते हैं क्योंकि एफ ऑफ एक्स अगर ये है तो एफ ऑफ इन्वर्स एक्स कुछ ऐसा दिखेगा। क्या आपको ये बात समझ आई स्टूडेंट्स? आई होप बहुत स्टैंडर्ड सा सीधा सीधा सा अप्रोच है, सीधा सीधा सा क्वेश्चन था, कुछ ज़्यादा ट्रिकी पार्ट नहीं था। बट did you realise कि इन्वर्स बस ऐसे ही नहीं निकल जाते हैं, इन्वर्स के लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। आई होप आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक प्रोसेस समझ आए। हमने सीधी सीधी सी चीज़ें सोची स्टूडेंट्स, पहले तो पता कि इन्वर्टेबल है या नहीं, यानी बाइजेक्टिव फिगर आउट किया, फिर हमने y को x की टर्म्स में लिखते लिखते सिंप्लीफाई किया तो हमें यहाँ पर आते आते क्वाड्रेटिक मिली, e to the power x को टी से रिप्लेस किया, फिर क्वाड्रेटिक में श्रीधर आचार्य लगाई, नेगेटिव नहीं लिया क्योंकि उस कारण से e to the power x negative हो रहा था, e to the power x कभी नेगेटिव नहीं होता हमको पता है, तो हमने प्लस वाली वैल्यू ही ली और इस वजह से ये कुछ ऐसा दिखा। अब हमने x को y से और y को x इंटरचेंज किया तो फाइनली हमें एफ इनवर्स एक्स कुछ ऐसा सा दिखा। आई होप आपको ये बात समझ आ रही है और यहाँ तक आपको कोई भी कन्फ्यूजन नहीं है। हमने अभी तक जो भी चीज़ें पढ़ी स्टूडेंट्स याद करो, हमने types of functions पढ़े, one one, onto, into, many one, even odd, periodic, हर तरह के फंक्शन को समझा और फाइनली types of functions में एक और कैटेगरी समझी कि इनवर्स ऑफ अ फंक्शन क्या होता है। विद दैट आई थिंक यहाँ तक चीज़ें सफिशिएंट है, यहाँ तक चीज़ें काफ़ी हैं। इसके बाद जब हम आगे शिफ्ट होंगे तो अब हम जो नया चैप्टर यानी इसी चैप्टर में जो नया टॉपिक पढ़ेंगे वो होगा transformation of graphs. But before beginning और बिफोर स्टार्टिंग और कमेंसिंग दैट पर्टिकुलर टॉपिक, हम शुरुआत करेंगे इसको और बेहतर बनाने से, इसको और कंसोलिडेट करने से, इसकी डीपीपी सॉल्व करने से। तो जो नेक्स्ट लेक्चर होगा इसी का वो होगी इसकी DPP. And definitely theory lectures में आपको अगला जो लेक्चर मिलेगा वो होगा transformation of graphs. I hope आप डीपीपीज डाउनलोड कर रहे हैं। इसी वीडियो के लेक्चर में आपको डिस्क्रिप्शन में डीपीपी का लिंक भी मिल जाएगा। आप चाहें तो यही सेम चीज़ें आप magnet brains डॉट कॉम पर जाकर भी एक्सेस कर सकते हैं, W W W dot magnet brains dot com. ये हमारी वेबसाइट है स्टूडेंट, जहाँ पर हम क्लेम करते हैं that we provide hundred percent free online education, quality online education we provide, we believe in providing, and obviously we provide quality online free education in all the segments, in all the sectors. यानी आपको हर सेगमेंट, हर सेक्टर में फ्री क्वालिटी ऑनलाइन एजुकेशन मिलेगी। Not just that, please understand, जैसे ही आप IIT JEE सेगमेंट पर क्लिक करेंगे तो आपको IIT JEE सेगमेंट पूरा as it is properly free of cost, बिना किसी सब्सक्रिप्शन के, बिना किसी हिडन चार्जेस के ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर जब आप मैथ्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री के लेक्चर्स एक्सेस करेंगे तो मैथ्स के लेक्चर पर वॉच नाउ पर ही क्लिक करते हुए आपको सारे मैथ्स के लेक्चर्स चैप्टर वाइज ओपन हो जाएंगे स्टूडेंट्स। यहाँ पर सारे चैप्टर्स प्रॉपर्ली अरेंज्ड हैं, उन चैप्टर्स के अंदर प्रॉपर्ली सारे टॉपिक्स प्रॉपर्ली अरेंज्ड हैं। यहाँ पर आपको डीपीपीज के पीडीएफ्स, उनके वीडियो सोल्यूशन सब कुछ यहाँ मिलेगा। जितने वीडियोज़ ऑब्वियसली बनते चले जा रहे हैं वो सारे यहाँ पर अपलोड हो रहे हैं। वी इंश्योर दैट यहाँ पर आपको इंडिया के टॉप टीचर्स एजुकेट करें और प्रॉपर क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करें। हम पूरा कॉम्प्रहेंसिवली थरली चीज़ों को पढ़ रहे हैं। जैसे ही आप किसी भी लेक्चर पे वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे, यहीं पर आप free of cost buffer free mode में लेक्चर्स देख सकते हैं, इन्हें एक्सेस कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं। But apart from that I hope you know that यही की यही सारी की सारी सेम चीज़ें हमारे YouTube channel Magnet Brains IIT JEE NEET पर भी रेप्लिकेट होती हैं। वहाँ से भी आप सारी चीज़ें as it is free of cost access कर सकते हैं और वहाँ भी सेम की सेम चीज़ें रेप्लिकेट होती हुई दिखेंगी। And yes, everywhere we are ensuring that Magnet Brains आपको hundred percent free quality online education provide कर रहा है।
IIT JEE के डोमेन, NEET के डोमेन में भी, हर सेगमेंट में, हर सेक्टर में, almost everywhere. Apart from that, one of the most important things students कि अगर ये वीडियोस आपके सच में बहुत हेल्प कर रहे हैं, आप काफ़ी कुछ सीख रहे हैं, you are actually gaining something out of these videos, please in videos को लाइक करिए सो that we feel कि हाँ हम सही डायरेक्शन में जा रहे हैं और हमारे एफर्ट्स आपके मदद कर रहे हैं, आपके काम आ रहे हैं। Apart from that, yes, channel को सब्सक्राइब करके रखिए, बहुत ज़रूरी चीज़ है स्टूडेंट्स, क्योंकि कोई भी नया नोटिफिकेशन, कोई भी नई अपडेट आती है, कोई भी नई इन्फॉर्मेशन आपको पता करनी है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए, उससे आपकी बहुत हेल्प होगी। आपको हमेशा नई नई चीज़ें, जो भी एक्टिविटीज़ हो रही हैं, पता चलती रहेंगी। And one of the most important things students, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से प्लीज़ इसे शेयर करिए। एक hundred percent free quality online education platform जो काफ़ी सारे लोगों की मदद कर सकता है। IIT JEE तैयारी करने वाले काफ़ी सारे लोग इससे you know utilise कर सकते हैं, इस प्लेटफॉर्म को, इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो प्लीज़ कोशिश करिए इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने में, उनसे शेयर करने में। With that we are calling it a day. Thank you so much.